अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज हम टेस्ट डिस्कशन करने जा रहे हैं mdcat physics के FLP की, जो कि according to the PMC physics के पूरे कोर्स में से था। तो अगर अभी तक आपने टेस्ट सॉल्व नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में जाएँ, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा टेस्ट का, जाएँ टेस्ट को पहले सॉल्व करें, then hop back to this video and also let me know about your score in the comment section. A magnetic field of induction 4 Tesla at right angle to a coil of area 200 centimeter square with 400 turns having a resistance of 50 ohm. The coil is removed at a uniform rate from the field in 0.5 seconds. The induced EMF is. तो हम देख लेते हैं कि उसने हमें क्या क्या दिया। उसने हमें एक तो मैग्नेटिक फील्ड दी है, दूसरा उसने हमें area, number of turns, resistance of the coil और टाइम पीरियड दिया हुआ कि जिसमें हमने कॉयल को निकाला है, और वो हमसे पूछ क्या रहा है, इंड्यूस्ड ईएमएफ। ठीक हो गया। तो हम सिनेरियो देख लेते हैं। सिनेरियो क्या हमारे पास, ये हमारी फॉर एग्जांपल मैग्नेटिक फील्ड है आउट ऑफ द पेज या आउट ऑफ द प्लेन, और इस पर हमारा जो कॉयल है वो हम सपोज करें कि जो हमारी मैग्नेटिक फील्ड है वो ओनली विद इन दी कॉयल है। तो जैसे ही हम निकालेंगे तो कॉयल हमारा completely out of the magnetic field आ जाएगा। ठीक हो गया। तो अब आपको जो फार्मूलाज हैं वो आपके फिंगर टिप्स पे होने चाहिए, ठीक है, पूरी फिजिक्स के। तो हमें पता है कि इंड्यूस्ड ईएमएफ का फार्मूला जो होता है वो हमारे पास होता है नेगेटिव एन यानी कि turns multiply by change in flux divide by time. ठीक हो गया। अब चेंज इन फ्लक्स हमारे पास क्या होगा, final flux minus initial flux divide by the time it took. अब इनिशियल फ्लक्स तो हमारे पास था, फाइनल फ्लक्स तो हमारे पास ज़ीरो हो जाएगा, ठीक हो गया। इनिशियल फ्लक्स हमारे पास बी इंटू ए यानी मैग्नेटिक फील्ड इंटू एरिया आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि 90 एंगल पे है तो इसलिए बी इंटू ए अगर किसी एंगल पे होते तो कॉज ऑफ थीटा होता। तो खैर अब इक्वेशन को थोड़ा हम सिंप्लीफाई कर लेंगे अपनी, तो हमारी इक्वेशन हो जाएगी N B A divide by del T. हमें इन चारों की वैल्यूज़ पता है, वो प्लग इन करेंगे। एन हमारे पास 400 है, बी हमारे पास 4 है, एरिया हमारे पास 200 है, डिवाइड बाय 100 स्क्वायर करेंगे। इसको मीटर सेंटीमीटर स्क्वायर में था तो इसको मीटर स्क्वायर करने के लिए 100 से सिर्फ डिवाइड नहीं करें, 100 स्क्वायर से करेंगे। इस चीज़ को, इस चीज़ का ध्यान रखना है आपने, डिवाइड बाय टाइम। अब इक्वेशन को सिंप्लीफाई करेंगे हम, ये दो ये से कट गए इन दोनों ज़ीरो से, तो हमारे पास इक्वेशन पीछे बच जाएगी 64 हमारा आंसर आ जाएगा। तो 64 हमारा बीटा में है, तो बीटा करेक्ट आंसर है यहाँ पे। If the flux associated with a coil of 100 turns varies at a rate of 240 weber per minute, तो हमारे पास ये चेंज इन फ्लक्स पर टाइम आ गया, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ इज, तो ये तो बहुत सिंपल हो गया, सिंपली दोनों को हम मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक हो गया। तो हमारे पास 100 इंटू टू फोर्टी कितना आ जाएगा, अच्छा वो मिनट्स में है, ये चीज़ याद रखनी है, तो डिवाइड बाय 60 भी हमने करना है उसको सेकंड्स में करने के लिए, टाइम का ऐसा यूनिट है। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास 4 मल्टीप्लाई बाय 100 400 आ जाएगा, जो कि हमारे पास चार्ली में मौजूद है।
In the electromagnetic induction the induced EMF is independent of. तो इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन हमारे पास जो ईएमएफ इंड्यूस्ड ईएमएफ होती है वो किस चीज़ पे डिपेंड कर रही होती है? तो हमें इक्वेशन पता है, इक्वेशन से हम देख सकते हैं कि वो नंबर ऑफ टर्न्स पे डिपेंड कर रही है और change in flux per unit time पे डिपेंड कर रही है। ठीक हो गया। तो वो हमारे पास चेंज इन फ्लक्स पे भी डिपेंड कर रही है, वो हमारे पास टाइम पे भी डिपेंड कर रही है, नंबर ऑफ टर्न्स पे भी डिपेंड कर रही है, रेजिस्टेंस पे डिपेंड नहीं कर रही। पिछले पहले क्वेश्चन में याद रखो उसने हमें 50 ओम रेजिस्टेंस भी दी हुई थी, ठीक है, तो वो उसने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी हुई थी। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई इन्फॉर्मेशन मिले और आप कह रहे हो कि यार ये इस्तेमाल में क्यों नहीं आ रही, तो उस चीज़ से घबराना नहीं है, आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए अपनी चीज़ पे। अक्सर वो इस तरह की चीज़ें आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपका कॉन्फिडेंस कह लो कि तोड़ने के लिए भी इस्तेमाल कर सकता है। तो अगर आपको कॉन्फिडेंस है कि आप सही कर रहे हो तो करते रहो, ठीक है। इस चीज़ को नहीं देखना कि उसने जितनी भी इन्फॉर्मेशन दी है कि यार मैं कोई गलती कर रहा हूँ वो इस्तेमाल तो नहीं हुई, तो ऐसा नहीं होना, ठीक है। आपकी बेसिकली entry test आपकी नर्व्स का टेस्ट होता है, आपके कॉन्फिडेंस का टेस्ट होता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है आपने। A beam of beta particle is projected in the magnetic field as shown in the figure. The beta particle will. तो हमारे पास फिगर में उसने हमें क्या दिया हुआ है, ठीक है। एक तो याद रखो बीटा पार्टिकल नेगेटिव होता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक हो गया। और हमारे पास इनटू the magnetic field जा रहा है तो बीटा पार्टिकल क्या करेगा, फील्ड जो है हमारे पास इनटू the plane है, ठीक है, और बीटा पार्टिकल इस तरह से मूव कर रहा है, ठीक हो गया। तो यहाँ पे आप राइट हैंड रूल जो होता है हमारे पास वो पॉजिटिव पार्टिकल के, तो ये चीज़ याद रखने के पॉजिटिव पार्टिकल के लिए हम राइट हैंड रूल लगाते हैं, तो इसलिए करंट जो होता है वो हमारे पास basically flow of positive charges होता है। तो जब हम किसी नेगेटिव चार्ज की बात करेंगे तो उस पर हम लेफ्ट हैंड रूल कह लो के लगाएंगे। ये चीज़ आपकी बुक में मेंशन नहीं हुई, लेकिन आप लेफ्ट हैंड रूल उस पर लगाओगे या फिर राइट हैंड रूल ही लगाओ, लेकिन जो फोर्स की जो डायरेक्शन है वो आप उल्टी लोगे। तो खैर हम लेफ्ट हैंड रूल लगाएंगे। तो according to the left hand rule हमारा जब पार्टिकल इनटू the field जा रहा है, ठीक है, और आप जब उसको देखोगे तो वो आपके पास आएगा will deflect upwards, ठीक हो गया। तो हमारे पास अल्फा यहाँ पे करेक्ट आंसर है। The work done for the given F D graph up to the displacement of, तो वो हमें कह रहा है कि सिंपली वर्क डन बताओ। अब वर्क डन हमारे पास क्या होता है, एफ इंटू डी, ठीक हो गया। तो हमारे पास दो एरियाज हैं बेसिकली, एक है एरिया हमारे पास ये है, ठीक है, दूसरा एरिया हमारे पास ये है, ठीक हो गया। अब एक के केस में जो हमारे पास फोर्स है वो पॉजिटिव है, ठीक है, और एक के केस में हमारे पास फोर्स जो है नेगेटिव है। तो इसका मतलब है कि पहले केस में हमारे पास जो वर्क डन होगा वो भी पॉजिटिव होगा। तो पहले केस में हमारे पास वर्क डन क्या आता है, फोर्स फोर्टी एट्टी है मल्टीप्लाई बाय हमारे पास टू मीटर डिस्प्लेसमेंट है तो वन सिक्सटी जाउल आ जाएगी हमारे पास। दूसरे केस में फोर्स नेगेटिव है, ठीक है, तो हमारे पास वर्क डन भी नेगेटिव आएगा। तो यहाँ पे हमारे पास वर्क डन क्या आएगा, negative forty multiply by six, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट टोटल हमारे पास यहाँ से लेके यहाँ तक डिस्प्लेसमेंट हम ले रहे हैं। तो negative forty into six six हमारे पास कितना आ जाएगा, नेगेटिव टू फोर्टी। अब इन दोनों को हमारे पास टोटल वर्क के लिए दोनों वर्क्स को आपस में ऐड कर देंगे तो हमारे पास टोटल वर्क क्या आएगा, positive one sixty minus two forty, तो हमारे पास आ जाएगा नेगेटिव एटी। तो हमारे पास यहाँ पे चार्ली करेक्ट आंसर है। The number of electrons in one coulomb charge are, तो हमारे पास टोटल चार्ज कितना है वन कुलम, तो उसमें Electronics कितने होंगे, तो हमें पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, तो वो होता है हमारे पास one point six multiply by ten raise to power negative nineteen, ठीक है, कुलम होता है हमारे पास। तो अब हमें यहाँ पे वन चाहिए तो हम one point six multiply ten raise to power negative nineteen से डिवाइड कर देंगे दोनों साइड्स को, और ये यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा हमारे पास, ठीक हो गया। तो हमारे पास one electron one coulomb charge यहाँ पे बन जाएगा और हमारे पास यहाँ पे नंबर ऑफ Electrons आ जाएंगे। तो वो हमारे पास कितने बनते हैं, one divide by sixteen multiply ten raise to power twenty, ठीक हो गया। इस तरह का कोई भी ऑप्शन हमारे पास नहीं है तो हम इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, वन डिवाइड बाई सिक्सटीन को तो डिवाइड कर लेते हैं हम, नहीं हो रहा डिवाइड, पॉइंट लगाया, अभी भी नहीं हो रहा, एक और ज़ीरो लगाया, हंड्रेड आया। अब सिक्सटीन सिक्स हज़ार हो रहा है हमारे पास, नाइन्टी सिक्स माइनस फोर आ गया, पॉइंट की वजह से एक और ज़ीरो आ गया, और ये टू पे डिवाइड हो रहा है, बस यहीं तक रहेंगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास हमें अब आंसर को अप्रोच कर रही हैं सिक्स टू, तो ना तो ये है सिक्स टू, ना तो ये, ये सॉरी ये है हमारे पास, ये भी नहीं है, ठीक है। तो ये हमारे पास अप्रोच हो रहा है, तो हम इसे आगे सॉल्व नहीं करेंगे, हम ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू लिख लेंगे, multiply ten raise to power twenty equal है वन कुलम के, और हमारे पास पॉइंट जब यहाँ पे शिफ्ट होगा, ठीक है, तो जब भी पॉइंट हमारे पास राइट साइड पे शिफ्ट होता है तो राइट राइट साइड पे शिफ्ट हो तो हम माइनस करते हैं, लेफ्ट साइड पे शिफ्ट हो तो हम प्लस करते हैं। तो हम राइट साइड पे शिफ्ट कर रहे हैं तो हम दो स्टेप्स कर रहे हैं तो हम दो माइनस कर देंगे, तो six point two multiply ten raise to power eighteen हो जाएगा, जो कि हमारे पास बीटा में मौजूद है। A force of six I twelve J eighteen K Newton gives a displacement of two I ten J meter. The work done is. तो उसने हमें फोर्स दे दिया और डिस्प्लेसमेंट दे दिया, और हमें पता है कि जो वर्क डन होता है वो इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट होता है, ठीक है। तो अच्छा, अब डॉट प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट भी आपको आना चाहिए, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। अगर अगर उसने वेक्टर्स का चैप्टर इंक्लूड नहीं किया तो आप ये नहीं कह सकते कि डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट आपको नहीं आना चाहिए, ठीक है। बेसिकली आपको आगे चल के इसकी एप्लीकेशंस क्रॉस प्रोडक्ट की भी हैं, डॉट प्रोडक्ट की हैं, तो ये दोनों चीज़ें आप बेसिकली चैप्टर जो है ना वेक्टर्स का वो आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए, इवन दो वो आपके पीएमसी के सिलेबस में इंक्लूडेड नहीं है। उसकी वजह एक और आपके सामने ये एमसीक्यू आ गया, और भी बहुत सी इस तरह की वजूहात आपके सामने आएंगी, वेक्टर्स के बगैर आप फिज़िक्स को सॉल्व ही नहीं कर सकते, ऐसे बहुत से आपको स्टेजेस पे आओगे तो वेक्टर्स का कॉन्सेप्ट आपका अच्छी तरीके से क्लियर होना चाहिए। तो खैर डॉट प्रोडक्ट क्या होता है हमारे पास, डॉट प्रोडक्ट में जो in the vectors in same direction होते हैं हम उनको टोटल मैग्नीट्यूड उनका आपस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आई को सिर्फ हम आई के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो आई यूनिट वेक्टर को आई यूनिट वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ट्वेल्व। और उसके अलावा हमारे पास J यूनिट वेक्टर है तो J यूनिट वेक्टर को J यूनिट वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा प्लस वन ट्वेंटी। के यहाँ पे मौजूद है लेकिन यहाँ पे है नहीं, तो हम उसको मल्टीप्लाई ही नहीं करेंगे। तो सिंपली इन दोनों का एडअप करेंगे तो वन थर्टी टू जाउल आ जाएगा, जो कि हमारे पास अल्फा में मौजूद है। The work done by an ideal monatomic gas along the path A B C D A, तो वो सिंपली हमें कह रहा है कि जो ये साइकिल दिया हुआ है उसने हमें A B C D A, इसमें वर्क डन कितना है, ठीक है। तो वर्क डन बेसिकली हमारे पास ऊपर से वर्क इन होता है, ये चीज़ याद रखना, और जो साइकिल से आउट होता है वो हमारे पास वर्क आउट होता है, ठीक है। और यहाँ से हमारे पास हीट इन होती है, ये चीज़ आपकी वैसे ना कोर्स में है नहीं लेकिन वैसे एक्स्ट्रा बता रहा हूँ। और यहाँ से हीट आउट होती है। तो हीट का तो वो आपसे कभी भी आपसे वर्क का पूछेगा, तो नेटवर्क हमारे पास क्या होता है, वो work in by work out होता है, ठीक है, work in minus work out. तो खैर अब हमने वर्क निकालना है, तो पहले हम वर्क हमारे पास क्या होता है, pressure into change in volume, ठीक हो गया। तो सबसे पहले हम नेटवर्क हमारे पास क्या होता है जी, work in minus work out. तो सबसे पहले हम वर्क इन निकालेंगे। वर्क इन हमारे पास क्या आएगा, एट प्रेशर है और वॉल्यूम चेंज कितना है, फोर, फोर we, तो एट इंटू फोर वी कितना हो जाएगा, थर्टी टू पी वी। और इसी तरह अब वर्क आउट माइनस करना है हमने, तो वर्कआउट कितना है हमारे पास, four P multiply by four V, तो वो हमारे पास सिक्सटीन पी वी हो जाएगा, ठीक है। और इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, सिक्सटीन पी वी, तो जो कि हमारे पास डेल्टा में मौजूद है, ठीक है। दोनों को ऐड ना कर देना, याद रखना नेटवर्क वो आपसे साइकिल का वर्क पूछ रहा है ना, तो वो नेटवर्क कह रहा है, तो वो work in minus work out होगा, ठीक हो गया। वो आपसे नेट हीट कभी भी नहीं पूछेगा क्योंकि वो आपके कोर्स का हिस्सा नहीं है। तो वैसे ही वो भी आपको बता दिया मैंने कि वर्क इन जो साइकिल का था वो ये होता है, हीट इन सॉरी, और हीट आउट आपके पास ये होता है। Ten radians are equal to, तो टेन रेडियन किसके इक्वल हैं उसके लिए आपको पता होना चाहिए वन रेडियन किसके इक्वल होता है। तो वन रेडियन फिफ्टी सेवन पॉइंट कुछ डिग्री होता है, ऑलमोस्ट फिफ्टी सेवन आपको याद होना चाहिए, इससे आगे पॉइंट में बेशक ना याद रखो आप। अगर आपको ये भी नहीं याद, फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पे अगर आपको ये भी नहीं याद, आपको रेडियन का ये तो पता होगा कि जब एक पूरा कंप्लीट यानी कि हम यहाँ से लेके यहाँ तक जो हमारे पास एंगल होता है डिग्रीज़ में थ्री सिक्सटी होता है, ठीक है, और रेडियंस में आपको टू पाई इस चीज़ का तो एटलीस्ट पता होना चाहिए ना, ठीक है। अगर आपको ये वैल्यू नहीं भी याद तो आप यहाँ से सिंपली थ्री सिक्सटी को अगर आप डिवाइड करो टू पाई पे, तो आप ये तो डिवाइड करके यहाँ से 57 निकाल सकते हो, ठीक है। लेकिन खैर आपको 57 एटलीस्ट टाइम बचाने के लिए इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें याद होनी चाहिए। तो खैर वन रेडियन इक्वल होता है 57 डिग्रीज़ के ऑलमोस्ट, तो मल्टीप्लाई बाय टेन करेंगे तो हमारे पास कितना हो जाएगा, 570 डिग्री ऑलमोस्ट। तो इसके करीब करीब आंसर कौन सा हमारे पास, बीटा में, बाकी सारे उससे बहुत दूर हैं, तो बीटा हमारे पास करेक्ट आंसर है। An object move with a uniform velocity 4 meter per second such that a force of 2000 Newton act on it through a distance of 1.5 meter by engine. ठीक है, what will be the work done by friction if the object remain in equilibrium? अब यहाँ पे एक टर्म यूज हुई है इक्विलिब्रियम। अब इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है कि जो उस पर नेट फोर्स एक्ट कर रही है ना वो ज़ीरो है, ठीक है। तो यानी कि उसमें net force equal to zero है, यानी कि उसकी एक्सेलरेशन भी इक्वल टू ज़ीरो है, ठीक है। अ, एक और चीज़ उसने जो इक्विलिब्रियम कहने का उसका मकसद ये है कि जितनी फोर्स इंजन लगा रहा है फ्रिक्शन भी उतनी ही फोर्स लगा रही है। उसने फ्रिक्शन आपको दी नहीं है, लेकिन आप इक्विलिब्रियम में होने की वजह से आप निकाल सकते हो कि वो नेगेटिव 2000 न्यूटन है, ठीक है। इक्विलिब्रियम बताने का उसका ये मकसद था कि आपको फ्रिक्शन की फोर्स इवन दो उसने नंबर्स में नहीं लिखी लेकिन आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो खैर हमने work done due to friction बताना है, तो वो हमारे पास एफ इंटू डी होगा, ठीक है। फोर्स हमारे पास नेगेटिव है, मल्टीप्लाई बाय डिस्टेंस, तो वो हमारे पास नेगेटिव थ्री थाउजेंड जूल आ जाएगी, जो कि हमारे पास बीटा में मौजूद है। उसके बाद next, the total electrical resistance between A and B of the circuit shown below is. तो वो हमसे सिंपली कह रहा है कि टोटल इसकी इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताओ इस सर्किट की। अच्छा, आगे चल के ये तो चलो काफ़ी सिंपल है, आगे चल के थोड़े कॉम्प्लेक्स सर्किट्स आएंगे, ठीक है, वो इस तरह के, ठीक है, इनकी आपसे वो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मांग सकता है। तो आप आपकी बुक में तो कह लो कि सफिशेंट प्रैक्टिस नहीं है, लेकिन इंटरनेट से निकाल के ना एटलीस्ट पाँच से दस जो कॉम्प्लेक्स सर्किट्स हैं ना उनकी इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालने की थोड़ी प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। अब खैर ये सिंपल साइज़ को हम सिंपली सॉल्व कर सकते हैं। ऊपर वाले जो तीनों रजिस्टर्स हैं वो हमारे पास सीरीज़ में है, तो सीरीज़ में हम सिंपली क्या करते हैं, अगर रिपीट कर देते हैं, अगर सीरीज़ में हमारे पास सर्किट तो उसमें हम क्या करते हैं, R one plus R two plus R three, ठीक है, ये हमारे पास इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होती है बेसिकली, ठीक है। और हमारे पास जब पैरेलल में हो, ठीक है, तो उसमें हमारे पास आर ई क्यू किसके इक्वल होती है, one divide by R one plus one divide by R two plus one divide by, for example तीन रजिस्टर हैं तीनों पर, और raise to power negative one, बहुत से लोग इस नेगेटिव वन को भूल जाते हैं। तो खैर हमारे पास इक्वल रेजिस्टेंस ये होती है, तो ये तीनों सीरीज़ में है तो सिंपली इन तीनों को आपस में ऐड कर देंगे। ये अकेला रेजिस्टेंस को अभी ऐसे ही रहने देते हैं और ये दोनों भी आपस में सीरीज़ में है तो इन दोनों को भी सिंपली ऐड कर देंगे ट्वेंटी इंटू फोर्टी। तो खैर ऊपर हमारे पास कितना हो जाएगा, ऊपर भी हमारे पास सिक्सटी है, ये वैसे ही सिक्सटी है और ये भी हमारे पास सिक्सटी हो जाएगा। तो तीनों की जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो हमारे पास सिक्सटी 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 ओम आ जाएगी। अब ये तीनों आपस में पैरेलल में है, तो अब पैरेलल में हम कैसे ऐड करते हैं, one divide by R E Q, ठीक है, इक्वल टू सेम चीज़ है जो मैंने यहाँ पे लिखा है। वहाँ पे मैंने आर ई क्यू वैसे लिखा दिया था, यहाँ पे मैंने वन डिवाइड बाय लिख दिया, तो इसलिए मैंने raise to power negative one नहीं किया। तो खैर इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री डिवाइड बाई सिक्सटी हो जाएगा और ये हमारे पास वन डिवाइड बाई ट्वेंटी हो जाएगा, इसको सिंप्लीफाई किया, और one divide by R E Q है तो जब इसको उल्टा करेंगे तो हमारे पास इक्वल रेजिस्टेंस कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी ओम, जो कि हमारे पास डेल्टा में मौजूद है। A solenoid of 2 centimeter in length has 200 turns. The current flowing through the solenoid is 2 ampere. The magnetic field strength inside the solenoid will be. तो उसने हमें क्या क्या दिया है, लेंथ दी हुई है, नंबर ऑफ टर्न्स दी हुई है और करंट दिया हुआ है। ये तीन चीज़ें दी हुई हैं और हमसे मैग्नेटिक फील्ड मांग रहा है। तो आपको इस चीज़ का पता होगा कि एक सोलिनॉइड में से जब भी करंट पास थ्रू करता है तो उसके अंदर से मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस हो, इंड्यूस हो जाती है। ठीक हो गया। तो खैर इसका फार्मूला भी आपकी बुक में गिवन है, वो है B is equals to mu naught N small N multiply by I current. ठीक हो गया। अब यहाँ पे जो स्मॉल एन है हमारे पास, तो capital N number of turns हम कैपिटल एन से रिप्रेजेंट करते हैं, तो स्मॉल एन क्या है, small N basically number of turns per unit length है, ठीक है, एन बाय एल। और हमारे पास mu naught basically permeability of free space होती है, एक कांस्टेंट है, और इसकी वैल्यू हमारे पास four pi multiply ten raised power negative seven होती है। ये चीज़ आप कुछ कांस्टेंट जितने भी हैं फिजिक्स की बुक में उन सब की वैल्यूज़ आपको याद होनी चाहिए। तो खैर हमारे पास सारी वैल्यूज़ गिवन है, वैल्यूज़ प्लग इन करेंगे हम तो हमारे पास क्या आ जाएगा, four pi multiply ten raised power negative seven multiply by two hundred divide by length, number of turns divide by two centimetre है, ठीक है। तो टू से मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई बाय करंट, ठीक है। अब ये सेंटीमीटर्स में थी तो इसको मीटर्स में करने के लिए टू, टू को हम हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, यानी कि इस पूरी इक्वेशन को हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। और सिंपली इस इक्वेशन को हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये टू इससे कट जाएगा और हमारे पास क्या आ जाएगा, eight pi multiply by ten raised power क्या होगा, नेगेटिव सेवन ये है और प्लस फोर हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो हमारे पास क्या बन जाएगा, ten raised power negative three, जो कि बीटा में मौजूद है। Specific heat of an ideal gas for an isothermal process, तो हमसे स्पेसिफिक हीट मांग रहा है फॉर आइसोथर्मल प्रोसेस। तो हमें पता है कि स्पेसिफिक हीट सी वी और सी पी होती हैं और आइसोथर्मल से मुराद है कि उसमें चेंज इन टेम्परेचर ज़ीरो है। तो अब आपको सी पी और सी वी का फार्मूला, वंस अगेन आपको फिजिक्स का एक एक फार्मूला याद होना चाहिए। तो अब इस अब एक एक चीज़ के मल्टीपल फार्मूलाज भी हैं, ठीक है। तो जो फार्मूला इससे रिलेट करता है वो वाला लिख लो, या जितने भी फार्मूलाज आपको पता है सारे लिख लो, ठीक है। अब खैर सी वी को हम लिख सकते हैं internal energy change divide by temperature change, और सी पी को हम energy sorry heat energy divide by temperature change लिख सकते हैं। अब जब दोनों के केसेस में डिवाइडेड बाय ज़ीरो हम कर रहे हैं तो समथिंग डिवाइड बाय ज़ीरो, ठीक है, कोई भी नंबर हो, ठीक है, उसको जब हम ज़ीरो से डिवाइड कर दें तो वो हमारे पास इनफाइनाइट बनता है, ठीक है। इस चीज़ को याद रखो। और किसी भी नंबर को अगर हम मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो करें तो वो हमारे पास ज़ीरो बनता है। और एक और चीज़, किसी भी नंबर को अगर हम इनफाइनाइट से डिवाइड करें तो वो भी हमारे पास ज़ीरो बनता है, ठीक है। ये कुछ चीज़ें याद रखो। तो खैर यहाँ पे हमारे केस में ज़ीरो से डिवाइड हो रहा है तो यानी कि इनफाइनाइट, तो हमारे पास चार्ली इसका करेक्ट आंसर है। Two bodies X of mass four K G and Y of mass six K G have same linear momentum, ठीक है। हम इन दोनों एक्स को और वाई को हम एम वन एम टू कह रहे हैं, इनके मैसेज को लीनियर मोमेंटम उनका सेम है, यानी कि M one V one equal है एम टू we to के। If the kinetic energy of Y is 48 joule then the kinetic energy of X is, ठीक हो गया। तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ टू उसने हमें दी हुई है, काइनेटिक एनर्जी ऑफ वन पूछ रहा है हमसे। अब काइनेटिक एनर्जी होती क्या है, वो हमारे पास होती है one divide by two M V square, ठीक है। अब मैस तो हमें पता है, हमें velocity of the first object नहीं पता, ठीक है। अब ये हम कैसे निकालेंगे? अब सबसे पहले तो हम काइनेटिक एनर्जी वाली इक्वेशन जो है टू की, उसको उसका फार्मूला लिख लेंगे। अब यहाँ पे हमें मैस पता है, वेलोसिटी इसकी भी नहीं पता, तो खैर हम मैस की वैल्यू लिख लेंगे, कुछ ना कुछ हम जो जो हमें डाटा पता है हम उसको लिख रहे हैं। तो खैर यहाँ से हमारे पास forty eight equal to one divide by two six multiply by V square आ जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास V square equal to sixteen आ जाएगा, ठीक है। और we to हमारे पास क्या आ जाएगा, फोर। We to की वैल्यू हमें मिल गई। अब हमें we one की असल में तो वैल्यू चाहिए थी। अब हम क्या करेंगे, हम ये we to की वैल्यू इस इक्वेशन में प्लग इन कर देंगे। अब यहाँ पे हमें एम वन भी पता है, एम टू भी पता है, we to भी पता है, we one solve कर लेंगे हम। तो खैर वैल्यूज़ प्लग इन करेंगे हम, एम वन की वैल्यू हमें पता है, we one नहीं पता, एम टू पता है, we to पता है, सॉल्व करेंगे हम तो हमारे पास we one कितना आ जाएगा, सिक्स। अब हमारे पास we one भी आ गया, तो सिंपली इस we one की वैल्यू वहाँ पे प्लग इन करके हम काइनेटिक एनर्जी निकाल लेंगे, जो कि हमारे पास ये टू इससे कट गया, टू मल्टीप्लाई बाई सिक्स square, तो सिक्स स्क्वायर हमारे पास थर्टी सिक्स होता है, तो ये सेवेंटी टू जाउल आ जाएगा, जो कि हमारे पास बीटा में मौजूद है। System which allows exchange of mass, heat and work with its environment is called. तो वो सिस्टम जो कि exchange of heat, mass and energy allow करता है विद सराउंडिंग, उसे हम ओपन सिस्टम कहते हैं, ठीक है। अगर तो वो फ्लो ऑफ मैस नहीं है उसमें, ठीक है, यानी कि ये हमारा सिस्टम है, ठीक है, अगर तो मैस फ्लो नहीं हो सकता, ठीक है, मैस फ्लो नहीं हो सकता तो उसे हम क्लोज सिस्टम कहते हैं। हीट और वर्क क्लोज सिस्टम में भी इन आ सकता है बाहर से, ठीक है। ये मैस बेसिकली डिसाइड करता है कि अगर मैस का इनफ्लो है तो वो ओपन सिस्टम, अगर नहीं है तो वो क्लोज सिस्टम है। The unit of dielectric constant is, तो यूनिट ऑफ डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट हमारे पास क्या होता है, तो डाइइलेक्ट्रिक क्या होता है बेसिकली, तो वो हमारे पास एक कांस्टेंट होता है जो कि हमारे पास capacitance of an medium divide by capacitance in vacuum की रेशो होती है, ठीक है। ये भी फार्मूला आपकी बुक में गिवन है। अगर फॉर एग्जांपल आपको ये फार्मूला नहीं पता तो आप थोड़ा रिमाइंड करो कि ये चीज़ कहाँ पे इस्तेमाल होती है, ठीक है। तो ये चीज़ हमारे पास कैपेसिटेंस ऑफ अ मीडियम के केस में हमें नज़र आती है कि वो हमारे पास इस फॉर्म में होता है और कैपेसिटेंस ऑफ जो वैक्यूम होता है वो हमारे पास इस फॉर्म में होता है, ठीक हो गया। तो हम इस यहाँ पे जो ये वाली चीज़ है, ये कैपेसिटेंस इन अ वैक्यूम ही तो है, तो हम रिप्लेस करके लिख सकते हैं capacitance in medium is equals to capacitance in vacuum multiply by dielectric constant. तो यहाँ से बेसिकली हमारे पास ये रेशो आती है। तो खैर दोनों कैपेसिटेंस की रेशो है तो उन दोनों के यूनिट्स आपस में कैंसिल आउट हो जाए कि हमें कोई यूनिट नहीं रहेगा। तो खैर डाइइलेक्ट्रिक का कोई यूनिट ही नहीं होता, कांस्टेंट जो होता है। The two bodies of mass 5 kg and 7.5 kg are accelerated by same force of magnitude 10 Newton. The ratio of acceleration in 5 kg to 7.5 kg is. तो खैर हमने दोनों के लिए एक्सेलरेशन असल में निकालनी है, तो उनकी रेशो लेंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा। तो हम दोनों की एक्सेलरेशन कैसे निकालेंगे, बारी बारी हम दोनों के लिए सॉल्व कर लेंगे एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन हमारे पास कैसे निकलेगी, F is equals to M A वाले फार्मूले से। फोर्स हमें पता है, मैस हमें पता है, एक्सेलरेशन हम फाइंड आउट कर लेंगे। एक्सेलरेशन के लिए इक्वेशन को थोड़ा सीधा करेंगे, force divide by mass, values plug in की टेन बाई फाइव, तो एक्सेलरेशन हमारे पास टू मीटर पर सेकेंड आ जाएगी। अब इसी के केस में भी हम देख लेते हैं, फोर्स डिवाइड बाय मैस, तो फोर्स हमारे पास टेन है डिवाइड बाय सेवन पॉइंट फाइव, और इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास फोर डिवाइड बाय थ्री आ जाएगा। अब हमें रेशो किस किस की चाहिए, ratio five K G divide by five K G by seven point five K G चाहिए, ठीक है। तो यानी कि हमने एक्सेलरेशन इसको यानी फाइव के जी को सेवन पॉइंट फाइव के जी से डिवाइड करना है, तो वैल्यूज़ प्लग इन की two divide by four by three था, तो फोर नीचे आ गया, थ्री मल्टीप्लाई हो गया, तो सिंप्लीफाई किया तो हमारे पास क्या आ जाएगा थ्री बाई टू, जो कि हमारे पास कहाँ पे अल्फा में मौजूद है। As shown in the figure, three slabs are placed on each other such that respective mass of A, B and C is 20 kg.
ए का मैस हमारे पास ट्वेंटी के जी है, बी का मैस सिक्स के जी और सी का केस मैस फोर के जी, ठीक हो गया। What is the force applied by A on B, तो वो कह रहा है कि ए जो है हमारे पास वो बी पे क्या फोर्स लगा रहा है, ठीक है। तो हमें वो फोर्स लगानी है, तो हमें उसके लिए हम बी जो फोर्स लगा रहा है ए पे हम वो भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो खैर दोनों ही केसेस में हम वो वो फोर्स निकाल रहे हैं जो कि बी ए पे लगा रहा है, तो ए उस रिएक्शन के तौर पे उस पर दोनों दोनों इक्वल होंगी। तो खैर वो हमारे पास एम इंटू जी होती है, ठीक है, वेट के इक्वलेंट होती है। तो टोटल मैस कितना है हमारे पास, बी और सी का मैस इसमें एडअप होगा, ठीक है। तो वो हमारे पास सिक्स प्लस फोर हो जाएगा मल्टीप्लाई बाय टेन, तो हमारे पास हंड्रेड न्यूटन आ जाएगा। और हम ए की अगर बात कर रहे हैं तो ए अपवर्ड्स फोर्स लगा रहा है, बी जो है उस पर डाउनवर्ड्स फोर्स लगा रहा है, तो ए उसके रिएक्शन में जो फोर्स लगा रहा है वो अपवर्ड्स होगी। तो हमारे पास आंसर क्या बनता है, delta hundred newton upward. Which one of the following changes when wave change its medium, तो जब वेव अपना मीडियम चेंज करती है तो क्या होता है, क्या चीज़ चेंज होती है। तो हमारे पास जो स्पीड है वो चेंज होती है, हाँ होती है। हमारे पास स्पीड के चेंज होने से क्या वेवलेंथ या फ्रीक्वेंसी में से कोई चीज़ चेंज होती है, तो हमारे पास वेवलेंथ चेंज होती है, फ्रीक्वेंसी चेंज होती है। अब मैं ये सारी चीज़ें आपको समझाता हूँ कि फ्रीक्वेंसी कैसे सेम रहती है। तो इसका आंसर खैर डेल्टा है। अब ये सारा मामला क्या है, तो आपको एक एनालॉजी देने की कोशिश करता हूँ। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक रोड है, ठीक है, और इसी के साथ ये सैंड है। अब एक बंदा है, ठीक है, ये हमारे पास रोड आ गई, ये हमारे पास सैंड आ गई। एक बंदा उसने पॉइंट ए टू बी जाना है, तो मुझे बताओ कि वो कौन सा फास्टेस्ट, मैं ये नहीं कह रहा कि शॉर्टेस्ट, वो फास्टेस्ट रूट कौन सा होगा जिसको इख्तियार करके ये ए टू बी आएगा। याद रखो सैंड में उसकी स्पीड स्लो होगी भागने की और वो अपनी फुल जान से भागेगा, सैंड में वो लेकिन स्लो भागेगा और रोड पे वो तेज़ भागेगा, ज़ाहिर सी बात है। तो उसका जो शॉर्टेस्ट टाइम जो लगेगा वो कर्वेचर कुछ इस तरह से होगा कि वो सैंड से जल्दी से बाहर निकलेगा क्योंकि वहाँ पे उसकी स्पीड स्लो है, और वो रोड पे भागेगा क्योंकि वहाँ पे उसकी स्पीड ज़्यादा है, तो उसको कम टाइम लगने वाला पाथ कुछ इस तरह से होगा। तो अब ये पाथ ये होगा या फिर ये होगा, ये चीज़ डिसाइड करेगी इन दोनों पे जो उसकी वेलोसिटीज़ की रेशियो है वो, जो आपका बेसिकली स्नेल्स लॉ है वो भी यही होता है। और लाइट भी इसलिए डायफ्रैक्ट होती है, ठीक है, इन अ मीडियम, कि उसकी स्पीड इन बोथ मीडियम्स डिफरेंट होती है, ठीक है। तो खैर इस वजह से जब भी मीडियम चेंज होता है तो वहाँ पे स्पीड चेंज होती है। और हाँ, अब मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, फॉर एग्जांपल फ्रीक्वेंसी का रिलेशन हमारे पास we by wavelength, तो आपसे अक्सर वो पूछता है कि फ्रीक्वेंसी जो है वो चेंज हुई है, ठीक है, वो टू एफ हो गई है मिसाल के तौर पे, तो वो आपसे कहता है कि वेलोसिटी पे उसका क्या चेंज आएगा, तो वेलोसिटी पे उसका कोई चेंज नहीं आता। उसकी मिसाल इस तरह है कि आप साउंड की मुख्तलिफ फ्रीक्वेंसीज हैं, ठीक है, लेकिन उन तमाम की स्पीड जो है वो 332 मीटर पर सेकेंड है almost depending on the medium, लेकिन फ्रीक्वेंसी के चेंज होने से वेलोसिटी चेंज नहीं होती। तो इसका रिलेशन कुछ इस तरह से कि ये हमारे पास फ्रीक्वेंसी है, ये हमारे पास वेलोसिटी है, ठीक है, और ये हमारे पास वेवलेंथ है, ठीक है। अब ये चीज़ याद रखो कि अगर फ्रीक्वेंसी चेंज होगी, ठीक है, इसके चेंज होने से ये चेंज होगी, ठीक हो गया, और इसके चेंज होने से ये चेंज होगी, ठीक है, लेकिन वेलोसिटी के चेंज होने से जो हमारे पास है सिर्फ वेवलेंथ चेंज होगी, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होगी, ये चीज़ याद रखो। तो खैर यहाँ पे हमारे पास स्पीड भी चेंज और स्पीड वेलोसिटी, मैं बेसिकली वेलोसिटी स्पीड कह रहा हूँ, तो खैर स्पीड भी चेंज होगी, वेवलेंथ भी चेंज होगी, तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर है delta, both A and C. A stone of 5 kg is tied with a string of length 1.5 meter is moved in a circular path in horizontal plane with speed 4 meter per second. ठीक हो गया। The tension in the spring, uh, in the string is, तो हमसे टेंशन मांग रहा है। अच्छा, वो आपको इस तरह के दो केसेस देगा, एक होता है हॉरिजॉन्टल प्लेन, एक होता है वर्टिकल प्लेन। अब ये दोनों फ़र्क हैं। हॉरिजॉन्टल प्लेन हमारे पास निस्बतन थोड़ा सिंपल केस होता है और वर्टिकल प्लेन थोड़ा हमारे पास, अ, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। हॉरिजॉन्टल प्लेन में तो जो हमारे पास टेंशन है वो सिंपली सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के इक्वल होती है, लेकिन वर्टिकल प्लेन में हमारे पास वेट का कंपोनेंट भी ऐड हो जाता है। तो हमारे पास जो ये वाला पॉइंट होता है इस पर हमारी जो टेंशन है वो अपवर्ड्स होती है और वेट और हमारे पास सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है वो दोनों एक ही डायरेक्शन में हो जाते हैं। तो हमारे पास मैक्सिमम टेंशन जब ऑब्जेक्ट अपनी लोएस्ट पॉइंट पे होता है तब होती है। तो ये चीज़ थोड़ा सा तंग करेगी आपको वर्टिकल, अ, मोशन के, अ, वर्टिकल प्लेन के केस में। उस तरह के भी हमने कुछ एमसीक्यूज जो हमारा सर्कुलर मोशन का चैप्टर था उसमें डिस्कस किए थे। तो खैर हमारा तो ये वाला सिंपल केस है, हम इसको देखेंगे। हमारे पास टेंशन इक्वल हो जाएगी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हमारे पास होती है M V square divide by R. तो हमारे पास मैस भी है, वेलोसिटी भी है और रेडियस भी है। वैल्यूज प्लग इन की सिंपली हमने और हमने इसको सॉल्व कर लिया। तो 4 का स्क्वायर हमारे पास 16 होता है और ये पॉइंट ख़त्म करने के लिए जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास 80 डिवाइड बाय 1.5 आ जाएगा और हमने पॉइंट ख़त्म करने के लिए 10 से ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया और थोड़ा सा काट लेंगे इसको, तो थ्री टू बाई थ्री हो जाएगा। तो 2 को मल्टीप्लाई किया 160, 3 से डिवाइड कर दिया तो हमारे पास 53 आ जाएगा। तो 53 न्यूटन अल्फा में मौजूद है हमारे पास।
A straight conductor is connected with a current source such that a current I flows through it as shown in the figure below. What will be the direction of B if viewed from above? तो वो हमें कह रहा है कि डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी अगर हम इस सर्किट को फ्रॉम अबव देखें, ठीक है, कि हम यहाँ से बेसिकली हम देखें अगर इसको, ठीक है, ये मेरी आंख है फॉर एग्जांपल। तो खैर करंट की डायरेक्शन ये है, राइट हैंड रूल लगाओ, ठीक है, अपने फिंगर्स को कर्ल करो तो आपको डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड मिल जाएगी जो कि हमारे पास कुछ इस डायरेक्शन में आएगी। तो जब हम इसको फ्रॉम अबव व्यू करेंगे तो हमें कुछ इस तरह का व्यू नज़र आएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास कौन सी डायरेक्शन है, ये हमारे पास क्लॉकवाइज है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे अल्फ़ा करेक्ट आंसर है। E V is the unit of, तो ई वी किस चीज़ का यूनिट है? अगर आपको नहीं याद तो आपको फॉर एग्जांपल ई वी वैसे तो एनर्जी का यूनिट है, ठीक है, डेल्टा इसका करेक्ट आंसर है। लेकिन फॉर एग्जांपल अगर आपको नहीं याद तो आपको ये पता होना चाहिए कि पोटेंशियल एनर्जी जो होती है हमारे पास, सॉरी पोटेंशियल जो होता है वो हमारे पास किस चीज़ का यूनिट होता है, किसके इक्वल होता है, work done per unit charge. तो ये हमारे पास क्या है, एनर्जी, ठीक है, और ये हमारे पास वोल्टेज है और ये हमारे पास चार्ज है, ठीक है। तो वो ई वी, ई हमारे पास क्या है, चार्ज है, ठीक है, और ये हमारे पास वोल्टेज है। तो बेसिकली अगर मैं इसको इधर जाके मल्टीप्लाई कर दूँ तो मेरे पास क्या बनती है, एनर्जी। तो डेल्टा वहाँ से भी अगर आप निकाल सकते हो, अगर आपको डायरेक्ट ईवी नहीं पता तो आप इस तरह से जो भी रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन किसी भी चीज़ के मुतलिक मिले उसको लिख लो, अगर आपको सोल्यूशन को अप्रोच नहीं कर रहे हैं। तो जी ये एमसीक्यू काफ़ी मज़े का था और इसको बहुत से स्टूडेंट्स ने गलत किया। अब उनकी गलती क्या थी हम उस माइंडसेट्स को भी जानने की कोशिश करेंगे। तो खैर एमसीक्यू देखते हैं हम। The velocity time graph for a particle moving in a straight line is shown below. The acceleration of a particle during the interval OB, AB, BC and CD is. तो वो बेसिकली कह रहा है कि इस इंटरवल्स में उसकी एक्सेलरेशन क्या होगी, उसने हमें वेलोसिटी टाइम ग्राफ दिया हुआ है। अब बहुत से लोगों ने इसको चार्ली मार्क किया जो कि गलत था, और उन्होंने क्यों मार्क किया वो भी मैं आपको समझाता हूँ। इसलिए हमारा ओ पॉइंट है, ठीक है, इनिशियल पॉइंट। तो उन्होंने देखा कि ओ से ए वेलोसिटी इंक्रीज़ कर रही है, तो इसका मतलब है कि एक्सेलरेशन भी इंक्रीज़ कर रही है, ठीक है। और उन्होंने देखा कि ए से बी वेलोसिटी इंक्रीज़ नहीं कर रही, तो इसका मतलब है एक्सेलरेशन ज़ीरो है। और बी से सी वेलोसिटी इंक्रीज़ कर रही है तो दोबारा जो एक्सेलरेशन है वो इंक्रीज़ कर रही है, जबकि सी से डी अगेन इंक्रीज़ कर रही है तो हमारे पास एक्सेलरेशन इंक्रीज़ कर रही है। अब यहाँ पे एक बहुत फंडामेंटल कॉन्सेप्ट थोड़ा समझना पड़ेगा आपको कि जो वी टी ग्राफ की अगर आप स्लोप लो, ठीक है, उसकी स्लोप का ग्राफ बनाओ तो वो आपके पास बेसिकली एक्सेलरेशन आती है, ठीक है।
तो खैर अब यहाँ पे उन्होंने कंफ्यूज इस चीज़ से किया होगा कि वो एक चीज़ होती है कि अगर आपकी स्लोप इस तरह से है तो वो पॉजिटिव स्लोप है, ये है तो आपके पास ज़ीरो स्लोप है और ये है तो आपके पास नेगेटिव स्लोप है। अब उन्होंने, अब ये कॉन्सेप्ट उन्होंने यहाँ पे लगा दिया होगा, पॉजिटिव स्लोप और इंक्रीजिंग स्लोप दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। अब मैं क्या कह रहा हूँ, उसने कहा कि स्लोप एक्सेलरेशन क्या है बेसिकली, तो एक्सेलरेशन हमें वीटी ग्राफ की स्लोप है। तो अगर स्लोप फॉर एग्जांपल उसकी पहले स्लोप ये है, फिर उसके बाद थोड़े से टाइम इंटरवल के बाद ये होगी, तो ये स्लोप डिक्रीज़ हुई, यानी कि फॉर एग्जांपल एक्सेलरेशन पहले थी उसकी थर्टी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, अब वो ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ गया। अब दोनों केसेस में है तो ये पॉजिटिव, लेकिन डिक्रीज़ हुई है, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे भी देख के पता चल रहा होगा कि उसकी स्लोप किस तरह से वेरी कर रही है। हम उस चीज़ को हम एक दफ़ा देख भी लेते हैं कि उसकी स्लोप इंक्रीज़ कर रही है, अब वो पॉजिटिव को इंक्रीज़ कह रहे हैं जबकि ऐसा नहीं है। देख लेते हैं हम कि स्लोप इंक्रीज़ कब होती है और डिक्रीज़ कब होती है। बेसिकली जब हमारी स्लोप इस डायरेक्शन में एंटी क्लॉकवाइज यानी कि रोटेट करेगी, ठीक है, with time inter with the passage of time, तो हम उसे कहेंगे कि स्लोप हमारी इंक्रीज़ हो रही है। और अगर हमारी स्लोप इसी तरह with the passage of time clockwise rotate करेगी तो हम उसे कहेंगे कि स्लोप जो है हमारी वो डिक्रीज़ हो रही है, ठीक है। तो हम देख लेते हैं कि हमारे जो ग्राफ है उसमें स्लोप इंक्रीज़ हो रही है with the passage of time या डिक्रीज़ हो रही है। तो खैर हमारी स्लोप स्टार्टिंग में इस तरह से थी, अब ये किस डायरेक्शन में रोटेट कर रही है with the passage of time. Start में हमारी स्लोप यानी कि इस तरह से है, ठीक है, फिर वो इस तरह से हुई, फिर वो यानी कि आहिस्ता आहिस्ता किस डायरेक्शन में रोटेट कर रही है, वो हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रही है। तो इसको हम कहेंगे कि स्लोप हमारी जो है वो डिक्रीजिंग है, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू टाइम। आगे ए टू बी हमारे पास स्लोप उसी तरह ही रह रही है और हॉरिजॉन्टल है, तो हम इसे कहेंगे स्लोप हमारी कांस्टेंट है और वो ज़ीरो है। और बी टू सी हमारे पास स्लोप क्या है, वो इंक्रीज़ कर रही है, वो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रही है, यानी कि वो स्टार्ट में थोड़ी सी यूँ थी, फिर थोड़ी यूँ हुई, फिर यूँ हुई, फिर यूँ, ठीक है, यानी कि उसकी स्लोप जो है इंक्रीज़ कर रही है with the passage of time, ठीक हो गया। और चार्ली में हमारे पास स्ट्रेट लाइन है तो स्लोप उसकी कांस्टेंट है, ठीक है। स्लोप हम कह रहे हैं बेसिकली एक्सेलरेशन को, तो हमारे पास एक्सेलरेशन का ट्रेंड यहाँ पे क्या बनता है, डिक्रीजिंग, ज़ीरो, इंक्रीजिंग, कांस्टेंट। तो ये जबकि हमारे पास अल्फ़ा में मौजूद था, तो अल्फ़ा इसका करेक्ट आंसर बनता है। The diagram show a wave, which one of the following is the phase difference between C and E. तो हमसे सी और ई का फेज डिफरेंस मांग रहा है, ठीक हो गया। अब फेज डिफरेंस याद रखना ज़ीरो से लेके टू पाई के दरमियान में होता है, ठीक है। अब बहुत से लोग इसको कहेंगे कि यहाँ से लेके ये वेव यहाँ पे आके, यानी कि यहाँ से लेके ये वेव यहाँ पे आके कंप्लीट हो गई है, तो उसके बाद हम टू पाई प्लस ये करेंगे, जबकि ऐसा नहीं है। सी पॉइंट जो यहाँ पे है उसको हम टू पाई के बाद रेप्लिकेट कर सकते हैं, ठीक है। तो हम टू पाई यानी कि कंप्लीट होने के बाद उसको हम यहाँ पे रेप्लिकेट कर सकते हैं। तो अब हमने बेसिकली फेज डिफरेंस यहाँ से लेके यहाँ तक बताना है, तो ये हमारे पास बेसिकली पाई बनता है। The total work done for the given F D graph is, तो हमारे पास टोटल वर्क डन वो पूछ रहा है इस एफ डी यानी कि फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट ग्राफ की, तो obviously area under the curve है। तो हमारे पास जो ग्राफ है हम सेगमेंट्स तीन सेगमेंट्स में है, तो हम तीनों सेगमेंट्स का अलग अलग एरिया ले लेंगे। पहले सेगमेंट में हमारे पास एरिया क्या आता है, सिक्सटी मल्टीप्लाई बाय पॉइंट फाइव, तो थर्टी आएगा। फिर उसके बाद पॉइंट फाइव का इंटरवल है और एटी है तो फोर्टी आएगा। फिर हमारे पास पॉइंट फाइव का इंटरवल है, ठीक है, हम इन इंटरवल्स के साथ बेसिकली मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो हमारे पास क्या बनता है, इस दफ़ा फोर्टी है तो ये ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास तीनों को सम करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा टोटल वर्क, वो हमारे पास thirty into forty into twenty आ जाएगा। तो वो हमारे पास कितना बनता है, नाइन्टी जूल। तो हमारे पास अल्फ़ा इसका करेक्ट आंसर है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको दो चीज़ों का कॉन्सेप्ट या प्रैक्टिस आपकी होनी चाहिए, ठीक है। एक तो आपने रेजिस्टेंस वाले जितने भी सर्किट्स हैं, ठीक है, सीरीज़ और पैरेलल, उनकी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। दूसरी चीज़ आपने के सी एल और के वी एल की प्रैक्टिस करनी है। यह है किरचॉफ करंट रूल और यह किरचॉफ वोल्टेज रूल, ये दोनों आपके, खैर ये क्वेश्चन नहीं है वैसे, इनकी प्रैक्टिस रहने दो, ये आपके सिलेबस से बाहर की चीज़ है और ये सिलेबस से बाहर का क्वेश्चन था। खैर अब हम इसको देख लेते हैं। के सी एल के वी एल इस पर लगना था, जो कि I guess आपके करंट इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर में इंक्लूडेड नहीं है according to the P M C syllabus. तो खैर यहाँ पे हमारे पास ई एम एफ जो सप्लाइड है वो हमारे पास six watt by the battery, the internal resistance is negligible, the three resistors as shown, each resistor has a resistivity of four ohm, what is the current in X. यानी कि वो कह रहा है कि यहाँ से जो हमारे पास करंट जा रहा है वो कितना है, ठीक है, वो हमसे भी पूछ रहा है बेसिकली है। तो खैर हम देख लेते हैं कि हमारे पास हो क्या रहा है। अगर हम देखें तो यहाँ से जो हमारे पास करंट आ रहा है, हम उसको अगर इस लूप में जो करंट आ रहा है उसको हम I one कहें, तो I one यहाँ यहाँ से गुजरने के बाद वो बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइड होगा, एक पार्ट यहाँ पे जाएगा और एक पार्ट यहाँ पे जाएगा। तो हम उसको कह सकते हैं कि वो हमारे पास आई टू यहाँ पे जा रहा है और I three यहाँ पे जा रहा है, और उसके बाद ये आई टू यहाँ से होके और ये I three यहाँ से होके एडअप होंगे तो दोबारा I one हमारे पास बन जाएगा। ठीक हो गया, तो हम उसको I one दोबारा से लिख सकते हैं। तो बेसिकली वो हमसे ये पूछ रहा है कि ये क्या है, ठीक है। तो अब हम इस सिनेरियो को देख के इक्वेशन बना सकते हैं कि I one equal है I two plus I three के, ठीक है।
उसके बाद हम अपने सर्किट को थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेंगे। हमने बेसिकली आई टू निकालने के लिए हमें I three और I one पता होना चाहिए, तो हम I one सबसे पहले निकालेंगे। उसके लिए हम क्या करेंगे, सर्किट को थोड़ा सॉल्व करेंगे। ये ये वाला रजिस्टर और ये वाला रजिस्टर हमारे पास दोनों आपस में पैरेलल हैं, तो इनको आपस में इक्विवेलेंट कर देंगे तो हमारे पास जो फॉर्म बनेगी वो क्या बनेगी सर्किट की, ये फोर ओहम हमारे पास आ गया। और इसकी इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, वो हम कैलकुलेट कर लेते हैं। वो one by four, one by four raise to power negative one आ जाएगी। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, टू ओहम। तो टू ओहम हमारे पास इसकी रेजिस्टेंस आ गई। तो अब हमने I one calculate करना है, तो I one हमारे पास किसके इक्वल होगा, total resistance voltage divide by total resistance. हमारे पास वोल्टेज भी है डिवाइड बाय सिक्स, इन दोनों को ऐड कर दिया तो सिक्स, हमारे पास I one कितना आ जाएगा, one milli ampere. One milli ampere क्यों आ रहा है, क्योंकि ये बेसिकली दो ओहम नहीं दो किलो ओहम है, ठीक है। तो खैर I one आ गया हमारे पास। अब एक और चीज़, ये दोनों रजिस्टर सेम है तो इन दोनों में जो करंट ड्रा होगा वो इक्वल होगा, यानी कि आई टू और I three हमारे पास इक्वल हैं, ठीक है। तो अब वहाँ से हम लिख सकते हैं I one equal है टू आई टू के, ठीक है। हमने I three को आई टू के इक्वल रख दिया है, तो हमारे पास I one है, हम आई टू वहाँ से निकालेंगे कि I one divide by two हमारे पास आई टू की वैल्यू आ जाएगी, तो वो हमारे पास कितनी आएगी, ज़ीरो पॉइंट फाइव मिली एम्पेयर, ठीक है। तो वो हमारे पास किस में है, बीटा में। The speed of a wave in a medium is 250 meter per second. If 50 waves passes through a point in a medium in 10 seconds, its wavelength is. तो वो हमसे वेवलेंथ पूछ रहा है, ठीक है, और उसने हमें क्या क्या दिया हुआ है, एक तो उसने हमें वेलोसिटी दी हुई है और दूसरा उसने हमें कोई बात डाटा दिया है कि 50 वेव्स एक पॉइंट से 10 सेकंड में गुजर रही हैं। तो खैर हमारे पास फ्रिक्वेंसी की इक्वेशन होती है वेलोसिटी डिवाइड बाय वेवलेंथ। हमारे पास यहाँ पे अगर वेवलेंथ के लिए सीधा करें तो वेलोसिटी डिवाइड बाय फ्रिक्वेंसी होगी। अब हमारे पास वेलोसिटी तो है, वेवलेंथ हमारे पास नहीं है, तो वेवलेंथ हम कैसे निकालेंगे, बेसिकली जो उसने आपको ये डाटा दिया कि 50 waves passes through a point in 10 seconds, यहाँ से हमारे पास फ्रिक्वेंसी आ जाएगी। तो फ्रिक्वेंसी हमारे पास क्या होगी, 50 डिवाइड बाय 10। तो बेसिकली एक सेकंड में वहाँ से कितनी वेव्स गुजर रही हैं वो हमारे पास फ्रिक्वेंसी होती है। तो अगर 10 सेकंड में 50 गुजरी हैं तो एक सेकंड में 5 गुजरी हैं, तो 5 हर्ट्स हमारे पास फ्रिक्वेंसी भी आ गई। उसकी भी वैल्यू प्लग इन करेंगे, वेलोसिटी की वैल्यू भी प्लग इन करेंगे, तो हमारे पास वेवलेंथ आ जाएगी 50 मीटर, जो कि हमारे पास चार्ली में मौजूद है। In a parallel combination of two resistors R1 R2, I is the total current through the circuit due to the source of potential V.
Then which one of the following is correct. तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? फॉर एग्जांपल हमारे पास जो सिनेरियो है वो ये है कि हमारे पास ये दो रजिस्टर हैं आर वन are to, ये हमारे पास पैरेलल कनेक्टेड हैं। तो अगर हम पहली स्टेटमेंट देखें I is equals to I one I two, I one वो basically resistor current through R one कह रहा है और आई टू वो करंट थ्रू आई टू कह रहा है। तो आर आई सिंपली वो टोटल करंट को कह रहा है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो करंट डिवाइड हो रहा है, यहाँ पे I one में गया, ये आई टू में गया, तो हमारे पास जो टोटल करंट है वो इक्वल है I one plus I two के। तो पहली स्टेटमेंट तो हमारे पास करेक्ट है। दूसरी स्टेटमेंट वो क्या कह रहा है कि जो बैटरी का पोटेंशियल है वो इक्वल है potential across resistor one across and equal across resistors two. तो ये चीज़ भी करेक्ट है। हमारे पास जो सीरीज़ में होता है, ठीक है, सीरीज़ में जो हमारे पास होता है, हमारे पास जो सीरीज़ में सर्किट होता है, रजिस्टर्स होते हैं, तो उसमें जो करंट है वो सेम रहता है और वोल्टेज हमारे पास ड्रॉप करती है, ठीक है, जैसे जैसे हम रजिस्टर से गुजरते रहते हैं। और पैरेलल में हमारे पास क्या होता है, हमारे पास जो वोल्टेज है वो सेम रहती है अक्रॉस ईच रजिस्टर, ठीक है, और जो हमारे पास आई है वो डिवाइड होता है, ठीक है, इस चीज़ को आपको पता होना चाहिए। तो खैर यहाँ पे जो ये हमारे पास पोटेंशियल है वही आर वन के अक्रॉस है, वही are to के अक्रॉस होगी, तो हमारे पास जो सेकंड स्टेटमेंट है वो भी करेक्ट है। तो अगर दो स्टेटमेंट्स करेक्ट हो तो इसका मतलब है कि कोई ऐसा ऑप्शन हो जाए कि both A and B, both A and B नहीं है तो ऑल ऑफ this इसका आंसर बनता है। तो हमें चार्ली को वेरीफाई करने की ज़रूरत ही नहीं है, लेकिन हम डिस्कशन कर रहे हैं तो हम उसको वेरीफाई कर सकते हैं। इक्वल रेजिस्टेंस हमारे पास one divide by R one plus one divide by R two होती है और whole raised power negative one. तो हम इसको सॉल्व करेंगे तो R one multiply by R two और ऊपर R one plus R two हो जाएगा, और सिंपली इस इक्वेशन को उल्टा कर दिया तो R one multiply by R two divide by R one plus R two हो जाएगा। यही तो वो चार्ली में कह रहा है। Two waves having the same frequency travelling in the same direction rise to, तो हमारे पास सेम फ्रीक्वेंसी और सेम डायरेक्शन में दो वेव्स जा रही हैं तो वो क्या होता है, वो बेसिकली हमारे पास इंटरफेरेंस होती है। बीटा इसका करेक्ट आंसर है। बाकी भी ऑप्शंस को देख लेते हैं। बीट्स हमारे पास कहते हैं, बीट्स के लिए हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी है वो डिफरेंट होनी चाहिए, जो कि इस केस में सेम है। अगर सेम फ्रीक्वेंसी होगी तो बीट्स प्रोड्यूस ही नहीं होंगी। और जो हमारे पास सी और डी हैं ये दोनों बेसिकली सेम चीज़ ही है, स्टेशनरी वेव्स और स्टैंडिंग वेव्स एक ही चीज़ का नाम है। An electron moving with a velocity 10 raised to power 6 meter per second enters a region where the magnetic field exists. If the following circle of radius 0.1 meter, the strength of the magnetic field is. तो आपको पता है कि जब भी कोई charge particle perpendicular to a magnetic field आए तो वो सर्कुलेट होने लग जाता है। अगर आपने पिछली डिस्कशन देखी हो जिसमें मैंने अपनी एक स्नैप शेयर की थी तो उसमें आप इस चीज़ का सबूत था।
तो खैर हम यहाँ पे भी देख लेंगे कि हमारे पास जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी स्ट्रेंथ क्या है, वो हमसे वो बेसिकली मांग रहा है। तो हमें पता है कि ई बाई एम इक्वल होता है V divide by B R. Once again आपको फार्मूला सारे फिंगर टिप्स पे होने चाहिए। तो हमारे पास यहाँ पे हमारे पास ई भी है, ठीक है, वो तो हमें पता है, उसकी वैल्यू हमें पता होती है। वी भी है हमारे पास और आर की वैल्यू भी हमने बी निकालना है, लेकिन हमें एम नहीं पता यहाँ पे। तो मैस ऑफ एन इलेक्ट्रॉन की वैल्यू भी आपको याद होनी चाहिए और वो हमारे पास, इसका आपको रट्टा लगाना है, वो हमारे पास इक्वल होती है nine point eleven multiply by ten raised power negative thirty one kilo. तो खैर अब हमें सारी वैल्यूज़ पता हैं, सिंपली हम बी के लिए इक्वेशन को सीधा करेंगे, M V divide by E R हो जाएगा और वैल्यूज़ प्लग इन कर देंगे हम सारी। तो अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये दोनों टेन के अलावा बाकी हमारे पास क्या बनेगी, nine point eleven divide by one point six multiply ten raise to power negative thirteen. अच्छा एक और चीज़, अब यहीं पे आप सो देख के आप ये बता सकते हो कि one point eight multiply ten raise to power four तो आएगा नहीं, ठीक है। ये फ्रैक्शन जो है हमारे पास, ये बेसिकली हमारे पास अराउंड फाइव आएगी, ठीक है। ये आपको देख के आइडिया हो जाना चाहिए। तो ना तो हमारे पास अल्फ़ा आएगा, ना ही हमारे पास बीटा बनता है, और ये नाइन पॉइंट इलेवन से तो बड़ी होगी नहीं, तो हमारे पास जो डेल्टा वो भी इनकरेक्ट है। तो खैर हम चूँकि हम डिस्कशन कर रहे हैं तो हम वेरीफाई कर लेते हैं। Negative thirty one plus six, ठीक है, ये सिक्स, नेगेटिव नाइनटीन नीचे है, ऊपर आके पॉजिटिव नाइनटीन हो जाएगा, नेगेटिव वन नीचे ऊपर आके पॉजिटिव वन हो जाएगा। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, nine point eleven divide by one point six multiply ten raise to power negative five, ठीक है। तो ये चीज़ की वेरिफिकेशन है। बाकी अगर आप इसको सॉल्व करो, अच्छा एक और चीज़, चूँकि आपके पास कैलकुलेटर नहीं होगा तो वो आपको ऑप्शंस इस तरह से देगा कि आप आसानी से डिस्टिंग्विश कर लो, ठीक है। अगर वो यहाँ पे एक दो और ऑप्शन फाइव के करीब दे देता तो वो तुक ही नहीं थी बनती कि आपको बगैर कैलकुलेटर के इस तरह के क्वेश्चन दिए जाएँ। तो उनको पता है कि आपके पास कैलकुलेटर नहीं है तो वो आपको ऑप्शन इस तरह से देंगे कि अगर आपकी मेथडोलॉजी ठीक है तो आप ऑप्शन को अप्रोच कर सको। The displacement time graph of two bodies A and B are shown in the figure. The acceleration of the uh, bodies A and B are. तो उसने हमें डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ दिया हुआ है, ठीक है। तो उसने हमें एक बॉडी दी है ए और एक बॉडी दी हुई है बी। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको बतानी चाहिए कि हमारे पास डी टी ग्राफ की अगर हम स्लोप लें, ठीक है, तो वो हमारे पास क्या होती है, वी टी, यानी कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ। और अगर हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ की स्लोप लें तो हमारे पास होती है एक्सेलरेशन। उसने हमें दिया यहाँ पे हुआ है, हमें उसने डी टी ग्राफ दिया हुआ है और वो हमसे कह रहा है कि एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडीज़ बताओ, ठीक है। तो अगर हम इस ग्राफ से अगर हम वी टी ग्राफ अगर एक बनाना चाहें इसका, ठीक है, रफ सा, तो हमें पता है कि स्लोप जो है ए की वो कम है, बी की ज़्यादा है और कांस्टेंट स्लोप है, यानी कि स्लोप विद टाइम चेंज नहीं हो रही, ठीक है, वो इसी डायरेक्शन में, और इसकी भी स्लोप विद टाइम चेंज नहीं हो रही। तो स्ट्रेट लाइन ग्राफ्स होंगे वी टी, तो ए थोड़ा कम होगा, बी उससे ज़्यादा होगा। अब हमसे वो एक्सेलरेशन मांग रहा है, तो ना तो ए की वेलोसिटी चेंज हो रही, ना तो बी की वेलोसिटी चेंज हो रही थी, तो इसका मतलब है कि हमारे पास जो एक्सेलरेशन होगी वो ज़ीरो होंगी दोनों के केसेस में। तो हमारे पास इसका करेक्ट आंसर बनता है डेल्टा, ठीक है। स्लोप बेसिकली होती है क्या, स्लोप हमारे पास राइज ओवर रन होती है। तो अगर आप दोनों का रन देखो, रन तो दोनों में है लेकिन राइज दोनों में ज़ीरो है, तो इसलिए स्लोप ज़ीरो है, ठीक है। तो अगर वो फॉर एग्जांपल आपको कहता है कि यहाँ पे उसकी वेलोसिटीज़ बताओ दोनों बॉडीज़ की, तो वो आप कैसे कैलकुलेट कर सकते थे? वो आपने बेसिकली राइज ओवर रन दोनों का राइज, यानी कि आपने राइज हमारे पास अगर ये है हमारे पास ग्राफ, तो इस केस में हमारे पास राइज ये है, रन ये है, ठीक है, ये आपने कैलकुलेट करना है, वैल्यूज़ उनकी रेशो लोगे तो वो आपके पास स्लोप आ जाएगी, तो वो आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते। अगर आपसे वो वी टी ग्राफ मांगता है या वेलोसिटी मांगता तो यहाँ से पे वो हमसे वेलोसिटी नहीं एक्सेलरेशन मांग रहा है। A body of mass 6 kg is under a force which causes displacement in it given by d is equals to t square है बेसिकली ये by 4 meters, यानी कि उसने डिस्प्लेसमेंट का आपको एक फंक्शन की फॉर्म में दी हुई है। Where t is the time in seconds, ठीक हो गया, t time है। Work done by the force in 2 seconds is, तो वो हमसे वर्क डन मांग रहा है, ठीक हो गया। अब ये क्वेश्चन बेसिकली mdcat स्टूडेंट्स के लिए आउट ऑफ द कोर्स था, ठीक है, लेकिन मैं इस क्वेश्चन को इसलिए नहीं निकाला कि अब वो आपको ये क्वेश्चन किसी और फॉर्म में दे सकता है। अब आउट ऑफ द कोर्स क्यों है, एक चीज़ होती है जिसको हम कहते हैं डिफ्रेंसिएशन, जो कि मैथ्स के स्टूडेंट मैथ्स में पढ़ते हैं, लेकिन वो आपको इसका अल्टरनेटिव दे सकता है। तो खैर हमारे पास डिस्प्लेसमेंट है, हमारे पास फोर्स नहीं है। अब बहुत से लोग कहेंगे यहाँ पे फोर्स क्या है, वो वेट को फोर्स में कन्वर्ट करेंगे, लेकिन वो फोर्स नहीं है। अब उसने बेसिकली फोर्स हमें कहाँ से मिलेगी, उसने आपको डिस्प्लेसमेंट दी हुई है, ठीक है। mdcat स्टूडेंट्स को वो डिस्प्लेसमेंट या तो वी टी ग्राफ की सूरत में दे सकता है, ठीक है, कि यहाँ से एक्सेलरेशन बेसिकली निकालना हमारा मकसद है। तो खैर इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स तो इस फंक्शन से भी निकाल सकते हैं, लेकिन बायोलॉजी के स्टूडेंट्स नहीं निकाल सकते, तो वो उनको किसी और फॉर्म में दे सकता है कि वो आपको वी टी ग्राफ दे दे, वहाँ से आपको स्लोप निकालनी पड़ जाए और जो उसकी स्लोप एक्सेलरेशन हो जाएगी, तो आपको बेसिकली एक्सेलरेशन निकालनी है। तो खैर मैथ्स के स्टूडेंट तो इसको इस तरह से सॉल्व करेंगे, आपको इस तरह से फंक्शन की फॉर्म में नहीं आएगा कि वो बेसिकली डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको विद रिस्पेक्ट टू टाइम तो वो आप इनके पास यहाँ से एक्सलेशन जो बेसिकली आएगी वो उनके पास one by two metre per second आएगी। आपको वो ग्राफ की सूरत में दे सकता है जहाँ से आपको निकालनी आनी चाहिए, ठीक है। तो खैर एक्सलेशन निकालेंगे, मैस हमें पता है, तो हमारे पास फोर्स आ जाएगी जो कि हमारे पास आ जाएगी थ्री न्यूटन। वो हम वैल्यू यहाँ पे प्लग इन करेंगे तो हमारे पास three multiply by four by four, ठीक है, टाइम इन टू सेकेंड्स उसकी वैल्यू पुट की तो ऊपर फोर हो गया, डिवाइड बाय फोर, तो हमारे पास टोटल वर्क आ जाएगा थ्री जूल जो कि हमारे पास डेल्टा में मौजूद है। Electric intensity at a place due to a charge conductor is, तो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी हमारे पास एक चार्ज के लिए क्या होती है, स्केलर होती है, वेक्टर होती है, बेसिकली वेक्टर होती है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो होती है। The potential difference between point A and B of the electric circuit shown below, तो बहुत ही सिंपल है, हमसे वो उसने हमें करंट दिया हुआ है, यानी कि हमें पोटेंशियल डिफरेंस निकालने के लिए V is equals to I R, ठीक है, आई उसने हमें दिया हुआ है, आर हमने निकालना है, तो वो हम इस सर्किट को बेसिकली सॉल्व करके I R निकाल लेंगे। तो हमारे पास ये दोनों सीरीज़ में है, इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास ट्वेंटी फोर आ जाएगा। ये दोनों आपस में पैरेलल में है, तो इनको सॉल्व करेंगे हम जिस तरह हम पैरेलल सर्किट्स को करते हैं, one divide by R one, one divide by R two और whole raised power negative one, तो हमारे पास ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई टू यानी कि ट्वेल्व पॉइंट फाइव ओहम। तो हमारे पास टोटल रेजिस्टेंस भी आ गई, हमारे पास करंट उसने दिया हुआ है वन एम्पेयर, दोनों की वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो वोल्टेज है वो आ जाएगी twelve point five volt delta. The resistance of a twenty centimetre long wire is three ohm. When the wire is stretched uniformly so that its length become four centimeter, the new resistance is. अब बहुत से लोग यहाँ पे गलती करेंगे, वो कहेंगे कि हमारे पास लेंथ ट्वेंटी सेंटीमीटर थी और रेजिस्टेंस हमारे पास थ्री ओहम थी, लेंथ जो है हमारे पास डबल होगी तो हमारे पास रेजिस्टेंस भी डबल हो जाएगी, क्योंकि रिलेशन हमारे पास R equals to resistivity L by L, L by A, तो हमारे पास जो अगर लेंथ है डबल हुई तो हमारे पास रेजिस्टेंस जो है वो भी डबल हो जाएगी। ठीक हो गया, टू बाहर कॉमन आ गया, इसको हम आर से रिप्लेस कर सकते हैं, तो वो न्यू रेजिस्टेंस को टू are करके डेल्टा मार्क कर लेंगे, जो कि इनकरेक्ट है। क्यों? बेसिकली उसने कहा कि यूनिफॉर्मली स्ट्रेच हुई है, ठीक है, तो अगर एक चीज़ स्ट्रेच हुई है, उसकी मैंने लेंथ चेंज की है, तो उसका एरिया तो कम होगा ना, तो एरिया से भी तो रेजिस्टेंस जो है वो इफेक्ट हो रही है। तो अब उसका हमें न्यू लेंथ तो पता है, लेकिन उसका हमें न्यू एरिया नहीं पता, तो वो हम कैसे निकालेंगे? हमें पता है कि जो वायर की वॉल्यूम है वो कांस्टेंट है, और वॉल्यूम किस चीज़ के इक्वल होता है, surface area multiply by length. तो अगर लेंथ डबल हो रही है हमारे पास तो उसको कंपनसेट करने के लिए एरिया हाफ होगा। तो हमें एरिया भी पता चल गया, अब न्यू एरिया क्या हमारे पास ए बाई टू। तो अब हम इन दोनों का इफेक्ट देखेंगे क्या होता है। आर न्यू आर हमारे पास इक्वल है resistivity two L divide by A by two, A two ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमारे पास four resistivity L by A हो जाएगा, तो हमारे पास ये पूरा फैक्टर are के इक्वल है, तो हमारे पास new resistance basically four times of the previous resistance होगी। तो हमारे पास यहाँ पे करेक्ट आंसर बनता है चार्ली, क्योंकि पहले थ्री थी, three multiply by four twelve. Max Planck found mathematical model resulting in an equation that describe the shape of observed black body radiation curved exactly in. तो रटा बेस्ड क्वेश्चन था ये, आपकी बुक में उसने डेट दी है 1900, चार्ली इसका करेक्ट आंसर है। An object is allowed to fall freely under the action of gravity such that it covers S1 distance in 1 second, S2 distance in 3 second and S3 distance in 5 second. What is the ratio of S1, S2, S3? वो हमसे रेशो मांग रहा है। अब इस केस को मैंने आ, मुझे इसमें दो पॉसिबिलिटीज नजर आई, मुझे स्टेटमेंट पढ़ के इन दोनों में फ़र्क नहीं था नजर आ रहा। दोनों में आपको बता दूँ कि दोनों पॉसिबिलिटीज़ क्या थी जो मैंने ली थी। पहली पॉसिबिलिटी ये है कि वो जो टाइम कह रहा है वो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक वन सेकंड कह रहा है और अगले पॉइंट से अगले पॉइंट तक थ्री सेकंड और उससे आगे फाइव सेकंड कह रहा है। एक पॉसिबिलिटी है। दूसरी पॉसिबिलिटी वो ये है कि स्टार्टिंग पॉइंट से इस पॉइंट तक वो वन सेकंड कह रहा है, स्टार्टिंग पॉइंट से इस पॉइंट तक थ्री सेकंड कह रहा है और स्टार्टिंग पॉइंट से इस पॉइंट तक फाइव सेकंड कह रहा है। ठीक है, इन दोनों केसेस को मैंने सॉल्व किया। तो पहले मैंने इस वाले केस को सॉल्व किया क्योंकि यहाँ पे मेरे पास इनिशियल वेलोसिटी तीनों केसेस में ज़ीरो ज़ीरो है, जबकि इस केस में मेरे पास तीनों के पहले केस में ज़ीरो थी इनिशियल वेलोसिटी, अगले केसेस में कुछ ना कुछ होगी, तो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था, तो मैंने पहले इसको सॉल्व किया। अब इसको मैंने कैसे सॉल्व किया, हमारे पास इक्वेशन ऑफ मोशन है टू ए एस इक्वल है V F square minus V I square के, ऐसे ही है। यहाँ पे हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो होगी, हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी, हमारे पास ए यानी कि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन हमारे पास है, एस की फॉर्म में हमने इक्वेशन बनानी है, वी एफ हमें नहीं पता। ठीक है, अब वी एफ हमारे पास क्या आएगा, हमें पता है कि एक्सेलरेशन इक्वल होती है V F minus V I divide by time के। यहाँ पे भी वी आई ज़ीरो है, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि हमारे पास जी टी यानी कि टाइम मल्टीप्लाई हो गया इक्वल है वी एफ के, तो यही जी टी हमने यहाँ पे रिप्लेस कर दिया। तो अब हम कह सकते हैं कि टू जी एस इक्वल है जी टी स्क्वायर के। तो यहाँ पे एस की बेसिकली फॉर्म बनानी है इन टर्म्स ऑफ टाइम। ठीक है, तो ये जी से कैंसिल हो जाएगा, तो G T square divide by two हो जाएगा हमारे पास। ठीक है, ये भी एक वैसे एक और इक्वेशन ऑफ मोशन होती है, वहाँ से डायरेक्ट भी आप ये निकाल सकते हो। ठीक है, तो खैर इस इक्वेशन में सिंपली मैं टाइम की वैल्यू पुट करनी है और मेरे पास एस की वैल्यू आ जाएगी। तो सबसे पहले मैं एस वन के लिए पुट करूँगा, जी टेन है, टाइम वन सेकेंड है तो हमारे पास फाइव आ जाएगी। एस टू के लिए हमारे पास टाइम थ्री सेकेंड है तो वो हमारे पास क्या आ जाएगी फोर्टी फाइव, और एस थ्री के लिए हमारे पास क्या है एस थ्री के लिए वन टू फाइव। तो हमारे पास रेशो जो बनती है five ratio forty five ratio one two five. अब रेशो में आपको पता है कि अगर कोई कॉमन फैक्टर हो तो वो कैंसिल आउट हो जाए, तो तीनों में फाइव जो है वो कॉमन फैक्टर है तो वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो one ratio nine ratio twenty five आ जाएगी, जो कि हमारे पास ऑप्शन एक मौजूद है चार्ली। ठीक है, अब यहीं पे आप जो दूसरा केस है उसको भी वेरीफाई एक तरह से कर सकते हो। अब वो के केस कैसे वेरीफाई कर सकते हो कि हम टोटल डिस्टेंस निकाल रहे हैं, यानी कि ये हमारे पास डिस्टेंस जो इस केस में है वही इस केस में आएगा, लेकिन जो ये डिस्टेंस है, ठीक है, अगर मैं इस डिस्टेंस में से ये वाला माइनस कर दूं, ठीक है, यानी कि इस पूरे में से मैं इसको माइनस कर दूं तो मेरे पास ये वाला डिस्टेंस आ जाएगा। ठीक है, तो अगर मैं 45 से 5 निकालूँ, पहले ही मेरे पास 5 है, दूसरा मेरे पास 45 से 5 निकला 40 आया, तीसरा मेरे पास क्या है, मेरे पास टोटल डिस्टेंस जो है वो मैंने सिंपली ये निकालना है। तो इसमें से मैं क्या करूँगा, मैं थ्री में से जो मेरे पास टू आया था वो माइनस कर दूँगा, तो वो मेरे पास क्या बनता है, वो मेरे पास बनता है वन टू फाइव में से अगर मैं फोर्टी फाइव तो एटी बनता है। ठीक है, अब इन तीनों में कॉमन फैक्टर क्या है, फाइव, तो वन एट और ये मेरे पास क्या आ जाएगा सिक्सटीन। ठीक हो गया, तो ये किसी भी ऑप्शन में मौजूद नहीं है, तो इस तरह से मुझे चार्ली जो अपना आंसर मिल गया। ठीक हो गया। A proton, a deuteron and alpha particle is accelerated through the same potential difference enter a region of new, uh, uniform magnetic field moving at right angle. What is the ratio of kinetic energy? तो वो हमसे काइनेटिक एनर्जी की रेशो मांग रहा है। तो उसने हमें क्या क्या दिया हुआ है, एक तो उसने हमें तीन पार्टिकल्स बताए हैं, तो इन पार्टिकल का हमें मैस भी पता है और चार्ज भी पता है हर एक पार्टिकल का, यानी कि हमें मैस और चार्ज हर पार्टिकल का दिया हुआ है। दूसरा उसने हमें कहा है कि सेम, यानी कि जो हमारे पास पोटेंशियल है वो कांस्टेंट है, ठीक है, हर केस में। तो काइनेटिक एनर्जी बताओ। ठीक हो गया। अब हमें एक रिलेशन बताया कि हमारे पास potential difference for a charge क्या होता है, वो बेसिकली हमारे पास work done per unit charge होता है, ऐसे ही है। अब वो हमसे काइनेटिक एनर्जी मांग रहा है, बेसिकली जो वर्क है यही तो हमारे पास एनर्जी है, ठीक है, तो ये हमारे पास एनर्जी है, चार्ज हमें पता है, और जो हमारे पास ये ये सेम है पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। तो अगर ये कांस्टेंट है हमारे पास तो हम कह सकते हैं कि वर्क डन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है चार्ज के, और हमें बारी बारी इन तीनों पार्टिकल्स के चार्ज का भी पता है, ठीक है, वो हमें पता होना चाहिए। प्रोटॉन पे क्या चार्ज होता है प्लस वन, ड्यूट्रिनो पे क्या चार्ज होता है प्लस वन, और हमारे पास अल्फा पार्टिकल पे प्लस टू चार्ज होता है, ठीक है। तो सिंपली इनकी जो रेशो बनेगी one ratio one ratio two बनेगी, तो वो हमारे पास डेल्टा में मौजूद है।
In a double electron volt we have, तो डबल इलेक्ट्रॉन वोल्ट में हमारे पास जो एनर्जी होगी वो कितनी होगी। अब इलेक्ट्रॉन वोल्ट हमने पहले भी एक एमसीक्यू में डिस्कस किया कि वो एनर्जी का यूनिट है, तो जहाँ जहाँ पे एनर्जी के अलावा कुछ और है तो हम उसको यहीं पे कैंसिल आउट कर सकते हैं। पहले में वोल्ट है वो भी कैंसिल आउट हो गया, तीसरे में जाउल पर कुलम है तो वो भी कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, हमारे पास पीछे ये दो ऑप्शन बनते हैं, हम इन दोनों में से हम वेरीफाई करेंगे। हमारे पास टू ई वी है, ठीक है, तो वैल्यू ई की वैल्यू डाल देंगे हम, ई की value one point six multiply ten raise to power negative nineteen होती है, तो हमारे पास ये three point six multiply ten raise to power negative nineteen यानी कि बीटा करेक्ट आंसर हमारे पास। If you bring a positive charge near a body such that it get attracted towards it, then which one of the following statement is true? तो खैर हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है और वो अट्रैक्ट हो रहा है एक बॉडी के जब उसको पास लाया गया, तो कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है फ्रॉम the following? पहली स्टेटमेंट है it may have negative charge, तो नेगेटिव पॉजिटिव आपस में अट्रैक्ट होता है तो ये स्टेटमेंट तो ट्रू है। अगली स्टेटमेंट हमारे पास क्या है, it may have no charge, यानी कि वो न्यूट्रल है, तो हम इसकी श्योरिटी दे सकते हैं कि वो न्यूट्रल यानी कि नो चार्ज से मुराद किया कि वो न्यूट्रल है। ठीक है, तो हम इसकी श्योरिटी दे सकते हैं क्योंकि ऑप्शन डी में वो कह रहा है both A and B, it may not have positive charge, तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। तो खैर अब हमने बी को वेरीफाई करना है। अब अगर आपका कॉन्सेप्चुअल ये बेसिकली है, फॉर एग्जांपल ये एक बॉडी है, अब इसका नेट चार्ज देखो तो इस पर नेट चार्ज ज़ीरो है, ठीक है, जितने पॉजिटिव चार्ज है उतने ही नेगेटिव चार्ज है, और ये हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है। अब जैसे ही ये चार्ज इसके करीब आएगा, आपने एक डाइपोल इफेक्ट एक चीज़ पढ़ी होगी कि जैसे ही चार्ज करीब आता है तो वो पॉजिटिव चार्ज को रिपेल करेगा, पॉजिटिव चार्ज दूर चले जाएगा, नेगेटिव चार्ज इसकी तरफ आ जाएंगे, जिसकी वजह से अब पॉजिटिव चार्ज इस बॉडी को अट्रैक्ट कर रहा है। तो हमारे पास न्यूट्रल बॉडी को भी एक चार्ज बॉडी अट्रैक्ट कर सकती है। ये वही फिनोमेना है कि जब आप एक चार्ज कंघे, जब आपका कंघा चार्ज या कोई चार्ज बॉडी हो, आपके कपड़े चार्ज हो जाते हैं तो वो अक्सर कागज़ को चिपक जाता है उनके साथ, तो बेसिकली वो यही फिनोमेना होता है हमारे पास। तो इसका करेक्ट आंसर है delta. When a magnet is moved with north pole towards a closed coil, the further end of the coil act as। तो वो कह रहा है कि नॉर्थ पोल को एक क्लोज कॉइल की तरफ लेके जाएं तो उसका जो फर्दर एंड होगा वो किस तरह से एक्ट करेगा। तो फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक मैग्नेटिक बार है, नॉर्थ पोल साउथ पोल, और ये हमारे पास एक कॉइल है। अब जैसे ही हम इसको इसकी तरफ मूव करेंगे तो कॉइल ड्यू टू इंडक्शन इसकी मोशन को अपोज करेगा। अब मोशन को अपोज करने के लिए क्या पोलैरिटी क्या होनी चाहिए, क्या यहाँ पे नॉर्थ पोल होगा तो अपोज करेगा, यहाँ पे साउथ पोल होगा तो अपोज करेगा। तो नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल को अपोज करता है, तो यहाँ पे नॉर्थ और यहाँ पे साउथ पोल होगा। तो वो यही पूछ रहा है कि फर्दर एंड यानी कि ये वाले एंड पे क्या चार्ज होगा, तो साउथ पोल यानी कि चार्ली इसका करेक्ट आंसर है। The length of the second hand of a watch is 4 centimeter. The velocity of the tip of the second hand in centimeter per second. ये चीज़ आपको सेंटीमीटर पर सेकेंड वो कह रहा है। तो हमें उसने लेंथ दी हुई है और वो हमसे वेलोसिटी मांग रहा है। तो हमारे पास जो उसकी एंगुलर वेलोसिटी है वो हमारे पास वन आर पी एम है मिनट हैंड की, कि एक मिनट में एक चक्कर लगा रहा है तो वन राउंड पर मिनट, ठीक हो गया। तो खैर अब हम आर पी एम को हम रेडियन पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे जो कि ऐसा यूनिट है, तो उसके लिए हमें टू पाई मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। इसलिए टू पाई से मल्टीप्लाई कर रहे हैं कि हम एक राउंड को कन्वर्ट कर रहे हैं रेडियन में, और सिक्सटी से इसलिए डिवाइड कर रहे हैं कि हम मिनट को सेकंड्स में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो खैर अब इसको सॉल्व करने के बाद हमें पता है तो हमारे पास एंगुलर वेलोसिटी आ गई, तो सिंपली हम रेडियस को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो टेंजेंशियल वेलोसिटी है वो आ जाएगी। तो वो हमारे पास फोर है और फोर वन ज़ार और ये फिफ्टीन, तो हमारे पास क्या आ जाएगा टू पाई बाय फिफ्टीन, जो कि हमारे पास ऑप्शन में मौजूद है Charlie. A loop of wire is placed on a perpendicular magnetic field. Suddenly the magnitude of the magnetic field begins to increase. ठीक है, ये लूप है हमारे पास ये एक, ठीक है, इसको हमने प्लेस किया हुआ है एक मैग्नेटिक फील्ड में जो कि आउट ऑफ the plane है। तो वो कह रहे हैं कि suddenly the magnitude is increasing, what is the direction of the induced current. तो हमें पता है कि जैसे ही मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो हमारे पास करंट इंड्यूस होता है। तो वो कह रहा है कि उसकी डायरेक्शन क्या होगी, कि आया कि वो इस डायरेक्शन में होगा या वो इस डायरेक्शन में होगा, ठीक हो गया। अब यहाँ पे एक चीज़ याद रखो कि जब भी इंड्यूस्ड करंट जो होता है वो चेंज को अपोज करता है, ठीक है। तो हमारे पास फॉर एग्जांपल ये रिंग है, ठीक है, और magnetic field in the loop हम बात करते हैं, आउट ऑफ the loop के साथ हमारा कोई कंसर्न नहीं होता। तो in the loop magnetic field को अगर इसने अपोज करना है, आउट ऑफ दी प्लेन है, तो हमारे पास जो इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड होगी वो इस डायरेक्शन में होगी, यानी कि बाहर से अंदर आएगी या अंदर से बाहर जाएगी उसको अपोज करने के लिए। तो बेसिकली हमारे पास पहला केस होगा कि वो अंदर से बाहर आएगी, ठीक है। तो हमारे पास जो इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड होगी वो हमारे पास कुछ इस तरह से होगी, ठीक है, कि हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर से बाहर से अंदर की तरफ जा रही हैं। अगर आप राइट हैंड रूल लगाओ इस पर तो अपनी उंगलियों को कर्ल करो तो आपको डायरेक्शन ऑफ द करंट मिल जाएगी और वो मिलेगी आपको क्लॉकवाइज। तो हमारे पास अल्फा इसका करेक्ट आंसर है। The change in internal energy of a system does not depend upon, तो इंटरनल एनर्जी चेंज किस चीज़ पे हमारे पास डिपेंड नहीं करता, वो बेसिकली इंडिपेंडेंट ऑफ पाथ होता है, ठीक है। तो बीटा इसका करेक्ट आंसर है। अपनी इनिशियल स्टेज पे भी डिपेंड करता है वो, और अपनी फाइनल स्टेट पे भी डिपेंड करता है। पाथ, क्या पाथ फॉलो किया गया, यानी कि फॉर एग्जांपल ये एक पीवी डायग्राम है, हमारे पास स्टेट वन है, ये स्टेट टू है। तो अगर मैं इस यहाँ से यहाँ पे जाऊँ, या फिर मैं यहाँ से यहाँ पे जाऊँ, या फिर मैं यहाँ से यहाँ पे जाऊँ, इंटरनल एनर्जी चेंज तीनों के केस में सेम होगा। The diagram shows a water wave in a ripple tank. The wave has a speed of 50 meter per second at R. ठीक है। The wave crosses the boundary PQ, ये बाउंड्री है P, PQ, where the distance between crest changes from 4 centimeter to 2 centimeter, यानी कि उसकी वेवलेंथ चेंज हुई है। तो क्रस्ट टू क्रस्ट डिस्टेंस पहले यानी कि 4 सेंटीमीटर था और अब ये 2 सेंटीमीटर रह गया, ठीक है, इस बाउंड्री को क्रॉस करने के बाद। Then what is the velocity of the wave after the wall, तो हमसे वेलोसिटी पूछ रहा है, ठीक हो गया। तो अब हमारे पास वेवलेंथ जो है वो हमारे पास चेंज हुई है, ठीक है। तो अब बहुत से लोग वंस अगेन गलती करेंगे। गलती वो क्या करेंगे, वो कहेंगे वेवलेंथ हमारे पास चेंज हो रही है, हमारे पास F is equals to V by wavelength होता है, तो अगर वेवलेंथ चेंज हो रही है तो हमारे पास वेलोसिटी भी चेंज होगी, जबकि ऐसा केस नहीं होता। वेवलेंथ के चेंज होने से फ्रीक्वेंसी चेंज होती है, वेलोसिटी कांस्टेंट ही रहती है। तो जो वेलोसिटी उसकी पहले थी वही उसकी वेलोसिटी बाद में भी होगी। तो इसका करेक्ट आंसर है ए। वंस अगेन रिपीट कर देता हूँ, अगर फ्रीक्वेंसी है हमारे पास, एक तरफ हमारे पास वेवलेंथ है और एक तरफ हमारे पास वेलोसिटी है, तो अगर ये चेंज हो रहा है तो इसके चेंज होने से ये चेंज होगा, और अगर ये चेंज हो रहा है हमारे पास तो इसके चेंज होने से ये चेंज होगा। इन दोनों के किसी के भी चेंज होने से वेलोसिटी चेंज होगी। लेकिन अगर फॉर एग्जांपल वेलोसिटी चेंज हो जाती है, ठीक है, ड्यू टू अदर रीजंस, ठीक है, वेलोसिटी टेम्परेचर पे डिपेंड करती है फॉर एग्जांपल साउंड के केस में, तो वेलोसिटी के चेंज होने से या अगर किसी और मीडियम में वेव अगर गई है तो वेलोसिटी के चेंज होने से हमारे पास वेवलेंथ चेंज होती है, फ्रीक्वेंसी पे उस केस में फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये एक कॉन्सेप्ट आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। The range of beta particle in air is greater than that of alpha particle by, तो रेंज बीटा पार्टिकल की कितनी ज़्यादा होती है, ये एक अगेन रट्टा बेस्ड क्वेश्चन था। तो बेसिकली जो हमारे पास रेंज डिफरेंस है वो हमारे पास हंड्रेड टाइम्स होता है कि बीटा पार्टिकल की हंड्रेड टाइम्स रेंज ज़्यादा होती है अल्फा पार्टिकल की निस्बत। The change in kinetic energy by centripetal force is, तो change in kinetic energy by centripetal force क्या होती है, सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होती है, बेसिकली सेंट्रीपिटल फोर्स हम चेंज इन डायरेक्शन कॉज करती है, मैग्नीट्यूड में कोई चेंज नहीं आता सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से। और जो हमारे पास ये काइनेटिक एनर्जी है ये एक स्केलर, ठीक है, क्वांटिटी है, यानी कि इसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती, इसका एक मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है, one by two M V square. तो जो हम ये वी वेलोसिटी ले रहे होते हैं ये बेसिकली हम स्केलर यानी कि हम इसका मैग्नीट्यूड ले रहे होते हैं, ठीक है। ये आपके पास बेसिकली इस फॉर्म में होती है वी क्रॉस वी होती है आपके पास, ठीक है। तो खैर डायरेक्शन चेंज हो रही है, मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो रहा, तो हमारे पास चेंज इन काइनेटिक एनर्जी भी कुछ भी नहीं होगा, तो ज़ीरो होगा हमारे पास। The figure shows the slope of a part of a long string in which transverse waves are produced by attracting one end of the string to a tuning fork of frequency 500 hertz. What is the velocity? तो उसने हमें फ्रीक्वेंसी दी है, वेलोसिटी हमसे मांग रहे हैं, तो हमें फ्रीक्वेंसी इक्वल होती है we by wavelength के, तो हमारे पास वेलोसिटी इक्वल होगी फ्रीक्वेंसी इंटू वेवलेंथ। हमारे पास फ्रीक्वेंसी है, वेवलेंथ हमारे पास नहीं है, तो वेवलेंथ उसने हमें डायग्राम की सूरत में दी हुई है, तो इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक हमारे पास वेवलेंथ है कि जो कि हमारे पास कितनी आती है, 2 मीटर। तो सिंपली इसकी वैल्यू प्लग इन करेंगे तो हमारे पास सेंटीमीटर में है, इसको मीटर में करने के लिए 100 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो वेव वेलोसिटी है हमारे पास 10 मीटर पर सेकेंड आ जाएगी। बीटा इसका करेक्ट आंसर हुआ। During the nuclear change the laws of conservation that hold is और आर, ठीक है, हमारे पास ड्यूरिंग the nuclear change हमारे पास क्या क्या चीज़ें, कौन कौन से लॉज, कंजर्वेशन लॉज होते हैं। तो कंजर कंजर्वेशन ऑफ चार्ज हमारे पास होती है, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी होती है, बेसिकली एनर्जी और मैस ये दोनों चीज़ें आपस में इंटरचेंज होती हैं और ये इनका जो टोटल है वो कंजर्व होता है हमारे पास, ठीक हो गया। और हमारे पास कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम भी होते हैं, तो all of these. X-rays are also known as, तो इन ये भी एक रट्टा बेस्ड क्वेश्चन था, तो इसका करेक्ट आंसर है A. A magnet bar is moved towards a vertical conducting ring that is suspended at the end of the string. What happens to the ring during the time when the magnet is approaching? तो मैग्नेट अप्रोच कर रहा है इस रिंग को और ये कंडक्टिंग रोड है, इसमें से करंट कंडक्ट हो सकता है। अब दो केसेस हो सकते हैं, या तो ये मेटेलिक है तो ये इसकी तरफ अट्रैक्ट होगी, या फिर अगर कंडक्ट करंट इसमें कंडक्ट हो रहा है तो यहाँ पे भी नॉर्थ पोल आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि अपोज करना है इसने इसके मोशन को, ठीक है, ठीक है, अपोज करने के लिए इसको यहाँ पे नॉर्थ पोल और यहाँ पे साउथ पोल हो जाएगा, तो नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल को अपोज करता है तो ये दूर जाएगी। अब इन दोनों केसेस में से उसने कहा कि कंडक्टिंग है, करंट को कंडक्ट कर रही है, ठीक है, तो मोशन के दौरान, ठीक है, यानी कि उसकी मूवमेंट के दौरान ये इससे दूर जाएगी, लेकिन अगर मैग्नेट बार पास ला के रोक दी जाए तो ये इसको चिपक जाएगी। तो बेसिकली वो ड्यूरिंग दी मोशन कह रहा है, ड्यूरिंग दी अप्रोच, तो ड्यूरिंग दी अप्रोच जो हमारे पास the ring will move away from the magnet, ठीक है, लेकिन अगर उसका मोशन रोक देंगे तो ये रिंग उसे जाके चिपक जाएगी, ठीक है, due to the magnetic effect. If the magnitude of a magnet force on a moving charge is half of the maximum value, ठीक है, कि मैग्नीट्यूड जो है हमारे पास मैक्सिमम का हाफ है, ठीक है, then the angle between the velocity and the direction of the magnetic field is, तो वो कह रहा है कि जिस डायरेक्शन में चार्ज वो मूव कर रहा है वो और मैग्नेटिक फील्ड में क्या चार्ज होगा। तो हमें पता है कि फोर्स इक्वल होती है क्यू इक्वल होता है मल्टीप्लाई बाय वी बी का क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है। और वी बी का क्रॉस प्रोडक्ट हम लिख सकते हैं V B sine of theta. जो थीटा एंगल है वो हमारे पास वी और बी के दरमियान में है, ठीक है, वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के दरमियान में, ठीक हो गया। तो अब जो बेसिकली ये फैक्टर, बाकी सब कुछ तो सेम है, ये फैक्टर डिसाइड कर रहा है कि मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स क्या होगा। तो मैक्सिमम के केस में तो 90 का एंगल होगा और साइन 90 वन होता है, लेकिन वन बाय हाफ किस एंगल पे होगा हमारे पास, तो वन बाय हाफ जो साइन ऑफ थीटा है वो हमारे पास बेसिकली एट थर्टी डिग्री होता है। ये चीज़ आपको साइन और कोस की वैल्यू जो है, ठीक है, साइन थीटा और कोस थीटा आपको एट ज़ीरो डिग्री, ठीक है, at thirty degree, at forty five, ठीक है, एट सिक्सटी, ठीक है, एट नाइन्टी, इन सारे एंगल्स पे आपको कोस थीटा, कोस की और साइन की दोनों की वैल्यूज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है Charlie. A diatomic gas has a pressure due to its, तो डायटोमिक गैस में प्रेशर किस वजह से होता है, तो वो हमारे पास ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी उसमें इन्वॉल्व होती है, उसमें रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी भी इन्वॉल्व होती है और वाइब्रेशनल काइनेटिक एनर्जी भी इन्वॉल्व होती है। तो इसका आंसर है ऑल ऑफ दिस। लेकिन वो आपकी बुक में एक और चीज़ कहता है कि हम इन दोनों को एज्यूम करते हैं कि निग्लिजिबल है, लेकिन ये एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है। तो इसका इसलिए करेक्ट आंसर है all of these. The equivalent resistance between A and B in the figure is, अब ये आया वो क्वेश्चन जहाँ पे आपको रेजिस्टेंस जो है, अब ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा आपको लग रहा होगा, तो इसके लिए प्रैक्टिस रिक्वायर है, ठीक है। आप चार पाँच से दस कॉम्प्लेक्स सर्किट्स को इस तरह से सॉल्व करने की जिसमें अपने इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालनी है, उसका तरीका क्या है, गूगल पे जाएँ, ठीक है, गूगल पे जाके सिंपली आप प्रैक्टिस क्वेश्चन सर्च करें, ठीक है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस के, ठीक है, वहाँ पे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस प्रैक्टिस क्वेश्चन लिखें तो आपको काफ़ी ज़्यादा सर्किट्स मिल जाएंगे और उनके सॉल्यूशंस भी होंगे, तो आप उनकी प्रैक्टिस करें। एक प्रैक्टिस क्वेश्चन ये भी है, हम इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। अब इसको सॉल्व कैसे करना है, अब हर किसी की डिफरेंट अप्रोच हो सकती है। मेरी अप्रोच ये है कि मेरे हमारे पास जो बेसिकली ये और ये आठ ओहम और दो ओहम ये दोनों आपस में पैरेलल में है, और हमारे पास चार ओहम और छः ओहम ये दोनों आपस में पैरेलल में है, और ये दोनों आपस में पैरेलल में तो हैं, लेकिन इन दोनों का जो इक्विवेलेंट पैरेलल जो सर्किट है, ठीक है, इसका और इसका पैरेलल, वो आपस में सीरीज़ में है। तो मैं इसको लिख सकता हूँ कि one by eight plus one by two, यानी कि ये इसकी equivalent resistance negative raise to power negative one plus one by four one by six raise to power negative one, और इन दोनों को ऐड कर दिया। तो बेसिकली मैं इन चारों को मैं एक इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जो है इन चारों की निकाल रहा हूँ, ठीक है। तो वो हमारे पास क्या आएगी, तो हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगी फोर आ जाएगी, ठीक हो गया, फोर ओहम। तो अब हमारे पास सर्किट थोड़ा सिंप्लीफाई हो गया। थ्री ओहम, ये हमारे पास थ्री है, ये सिक्स ओहम है और ये हमारे पास क्या आ जाएगी, फोर ओहम। अब ये तीनों आपस में पैरेलल में है तो इन तीनों को भी आपस में पैरेलल में सॉल्व कर लेंगे। आर ई क्यू इक्वल है one by three plus one by four plus one by six whole raise to power negative one. तो इसको सॉल्व किया तो हमारे पास इसकी इक्वलेंट रेजिस्टेंस जो है वो आ जाएगी थ्री फोर बाई थ्री, जो कि हमारे पास अल्फ़ा में मौजूद है, ठीक है। वंस अगेन जो हमारे पास कॉम्प्लेक्स आप इक्वलेंट रेजिस्टेंस के जो प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स है उनकी प्रैक्टिस करें ऑन दी इंटरनेट। आपकी बुक में इनफ प्रॉब्लम्स नहीं है और वो आपसे कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम्स भी पूछ सकता है। वैसे तैयारी अच्छी हो आपकी, ठीक है। वैसे तो आमतौर पर mdcat पे इतने मुश्किल एम सी क्यूज़ नहीं आते हैं, जो कि अब तक का मेरा एक्सपीरियंस रहा है, लेकिन फिर भी आप बेहतर है कि आप प्रैक्टिस कर कर जाएँ, ठीक है। नुकसान नहीं होता प्रैक्टिस, अगर आप एक कॉम्प्लिकेटेड सर्किट को सॉल्व कर पा रहे हैं तो इसमें कोई नुकसानदेह चीज़ नहीं है, ना ही आपको इतना ज़्यादा टाइम लगेगा, हार्डली टेन टू फिफ्टीन मिनट्स आपको लगेंगे for the practice. An object is projected upward such that it moves freely under the action of gravity. Its acceleration while going upward is assumed to be a equal है negative 9.8 meter per second square. While coming down, its acceleration is, इसकी acceleration है plus 9.8. What is the angle between A and A prime या A dash, ठीक है। तो बेसिकली वो कह रहा है कि A और A dash में एंगल क्या है, ठीक है, इन दोनों फोर्सेस की डायरेक्शन, एक्सेलरेशन की डायरेक्शन क्या है। तो हमारे पास ये बॉडी इस तरह से जा रही है, जब ये ऊपर जा रही है तो उस पर जो एक्सेलरेशन एक्ट कर रही है वो नेगेटिव 9.8 एक्ट कर रही है। मैं ए और बी को अभी नहीं ला रहा, मैं वैसे जेनेरिक बात कर रहा हूँ कि वो नेगेटिव 9.8 होगी। नेगेटिव से क्या मुराद है कि वेलोसिटी डिक्रीज़ कर रही है with the passage of time, और जी जो है हमेशा डाउनवर्ड एक्ट करती है और ये इक्वल टू जी होंगी। और इसी तरह जब ये नीचे आ रही है तो ये पॉजिटिव 9.8 होगी और ये तब भी एक्सेलरेशन के इक्वल होगी। और पॉजिटिव से मुराद ये है कि अब जो ऑब्जेक्ट है वो अपनी वेलोसिटी गेन कर रही है। तो बेसिकली ये दोनों सेम ही एक्सेलरेशन हैं, तो ए और ए डैश दोनों सेम ही चीज़ें हैं, तो उनके दरमियान में एंगल ज़ीरो होगा। Two bodies of equal masses are moving on two circular paths of radii four ratio one with same angular velocity. The ratio of the centripetal force acting on these bodies will be. तो उसने हमें रेशो ऑफ रेडियाई दी हुई है और वो हमसे रेशो ऑफ सेंट्रीपिटल फोर्स मांग रहा है। उसने हमें एक और चीज़ बताई है कि जो दोनों का मैस है वो सेम है, यानी कि हम लिख सकते हैं कि M one equal to M two है, ठीक है, रेडियाई की उसने रेशो दी हुई है। और उसने हमें बताया कि एंगुलर वेलोसिटी भी दोनों की सेम है, ठीक है, omega one equal to omega two है।
और वो हमसे सेंट्रीपिटल फोर्स की रेशो मांग रहे हैं, यानी कि F C one divide by F C two मांग रहा है। अब हमारे पास सेंट्रीपिटल फोर्स ओमेगा की टर्म से, सेंट्रीपिटल फोर्स के बेसिकली आपके पास दो फार्मूले हैं, ठीक है। एक तो होती है M V square divide by R, और अगर आप यहीं पे वी को रिप्लेस कर दो ओमेगा are से तो आपके पास M sorry M omega square R हो जाता है, ठीक है। तो हम बेसिकली ये वाला यूज़ कर रहे हैं। तो खैर हमारे पास ये कांस्टेंट है, ठीक है, और हमारे पास ये ओमेगा भी कांस्टेंट है, तो हम वेलोसिटी फोर्स को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कर सकते हैं रेडियाई के, ठीक है। तो डायरेक्ट रिलेशन के मुताबिक जो रेशो रेडियाई की है वही रेशो सेंट्रीपिटल फोर्स की भी होगी, तो डेल्टा इसका करेक्ट आंसर है। अब बहुत से लोग यहाँ पे एक और गलती करेंगे, वो इस रिलेशन को यूज़ करेंगे और वो यहाँ से कहेंगे फोर्स जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है आर के, ठीक है। लेकिन याद रहे कि जब भी आप प्रोपोर्शनैलिटी लाते हो तो आप साबित करते हो कि मैस भी कांस्टेंट है और वेलोसिटी कांस्टेंट है कि नहीं है। वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है तो इसलिए आप ये प्रोपोर्शनैलिटी नहीं बना सकते। बहुत से लोग ये प्रोपोर्शनैलिटी बना के वो क्या सॉल्व करेंगे, वो बीटा को मार्क करेंगे, जो कि गलत है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना है आपने कि जब भी आप प्रोपोर्शनैलिटी लाते हो वापस, ठीक है, तो आप ये डिक्लेयर करते हो कि आपने जिस जिस टर्म को ख़त्म किया है वो कांस्टेंट है। अगर तो आप डिक्लेयर नहीं करते तो आप प्रोपोर्शनैलिटी ख़त्म लाते वक्त उनको ख़त्म नहीं कर सकते, ठीक है। मैंने यहाँ पे एम और ओमेगा को ख़त्म किया है, प्रोपोर्शनलिटी लाई है, तो मैंने ये डिक्लेयर किया कि ये दोनों कांस्टेंट है। इस चीज़ का ध्यान रखना है आपने, ठीक है। और आपको एक और चीज़, आपने पूरी फिजिक्स में डेरिवेशंस की हैं, ठीक है, एफएससी में तो आप उनका रट्टा लगाते हो, लेकिन उन डेरिवेशंस का मकसद ये होता है कि आपको गिवन प्रॉब्लम के मुताबिक इक्वेशन डिराइव करनी आनी चाहिए। तो आपको डेरिवेशन की skill through out physics course, ठीक है, mdcat में आपको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करनी पड़ेगी। तो अपनी डेरिवेशन स्किल्स, डेरिवेशंस को याद करने के बजाय डेरिवेशन करते हुए जो माइंडसेट होना चाहिए उस चीज़ का आपको पता होना चाहिए, उस चीज़ की आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए, ये चीज़ याद रखना। What can be calculated from the area under the PV graph? तो area under the PV graph हमारे पास बेसिकली क्या होता है, वो हमारे पास वर्क डन होता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है Charlie. Radium was discovered by, तो रेडियम किसने डिस्कवर किया था, ये बेसिकली दो साइंटिस्ट हैं, Marie Curie and Pierre Curie. तो इसका करेक्ट आंसर है delta, both B and C. In uniform circular motion the factor that changes continuously is, तो हमारे पास जो फैक्टर जो कॉन्टीन्यूसली चेंज होता है, क्या सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन चेंज होती है? नहीं। क्या सेंट्रीपिटल फोर्स चेंज होती है? नहीं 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 नहीं।
In uniform circular motion the factor that changes continuously is, तो हमारे पास कौन सा फैक्टर है जो कंटिन्यूसली चेंज होता है? लीनियर वेलोसिटी चेंज होती है हमारे पास, होती है हमारे पास, ठीक है। हमारे पास सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन चेंज होती है, तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का जो मैग्नीट्यूड है, ठीक है, वो हमारे पास चेंज नहीं होता, ठीक है, उसमें चेंज नहीं होता, लेकिन उसकी डायरेक्शन चेंज होती है। तो एक्सेलरेशन की बात हो रही है तो एक्सेलरेशन में दोनों चीज़ें हैं, तो हम डायरेक्शन चेंज हो रही है तो हम कहेंगे कि हाँ एक्सेलरेशन भी चेंज होगी। और सेंट्रीपिटल फोर्स का भी सेम वही केस है कि उसका मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होता लेकिन उसकी डायरेक्शन चेंज होती है, तो हम कहेंगे कि ओवरऑल सेंट्रीपिटल फोर्स भी चेंज हो रही है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑल ऑफ दीज। तो इसी के साथ हमारे डिस्कशन का अख्ताम होता है। Thank you so much for watching, see you guys in the next lecture. खुदा हाफिज़।